Hello there, welcome back to our YouTube channel. मैं हूं Gourav Kabra और लीजिए CMA Final के लिए अब आ गया है आपके लिए फॉरेक्स का रिवीजन। फॉरेक्स के आज के इस रिवीजन में मैं आपको बताऊंगा कि CMA Final लेवल पे फॉरेक्स का स्तर क्या है, किस लेवल का पूछा जा सकता है, एंड कभी-कभार जब ये इम्प्रोवाइज करते हैं और एक अलग लेवल को टच करने की चेष्टा करते हैं तो कहां तक ये जा सकते हैं। हिस्टोरिकली जितना समझा है उस हिसाब से ये जानता हूं कि फॉरेक्स वाला जो पूरा सेगमेंट है ये काफी वल्नरेबल एरिया है। क्यों? पहला, काफी सारी चीजें हैं एंड चीजें थोड़ी सी अबव एवरेज हैं, तो आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है, थोड़ा सा एफर्ट लगाना पड़ता है। एंड सही मायने में कहूं तो रिवीजन से ज्यादा क्लासेस ही ज्यादा यूजफुल है, क्योंकि रिवीजन में कई चीजों को हम ऊपर से बात करेंगे, कई चीजों के फॉर्मूले रिवाइज करेंगे, but I think that may not do justice to this topic. दूसरे कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस होते भी हैं, यहाँ जो क्वेश्चंस है वो थोड़े कॉम्प्लेक्स हैं। इवन if एक सिंपल और सुलझा हुआ सवाल भी होगा तो भी उसमें कई बच्चे कंफ्यूज होंगे, कई बच्चे उलझेंगे। तीसरा सिग्निफिकेंट फैक्टर ये है कि डेरिवेटिव्स भले ही अपने आप में बहुत आसान है, लेकिन डेरिवेटिव्स मतलब अगेन ये भी मैं कह रहा हूं तो एक कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट है कि डेरिवेटिव्स आसान है, बट अगर डेरिवेटिव्स के साथ फॉरेक्स मिलाते हैं तो ऑब्वियसली कॉम्प्लिकेशंस बढ़ती हैं, whether it be forward hedging और it be options hedging, तो ऑब्वियसली इन सभी में थोड़ा-थोड़ा एफर्ट अपना लगता है चीजों को देख करके सवाल बनाने में। तो ये एक्नॉलेजमेंट किसी भी बच्चे को करनी ही चाहिए कि भाई ये चैप्टर हार्ड चैप्टर्स में गिनती में आता है। दूसरा, इसके एग्जाम में ना काफी ज्यादा अपीयरेंसेस हैं। ऐसा आप मान करके चलो कि एग्जाम में दो क्वेश्चंस फॉरेक्स पे आपको नजर आ सकते हैं, जिसमें से एक हो सकता है थोड़ा ज्यादा कॉम्प्लेक्स सवाल हो और एक रिलेटिवली इजियर सवाल हो। पास्ट टर्म में जो 2016 Syllabus में आज तक जितनी बार फॉरेक्स आया हुआ है 2019, 18 और शायद 17 में, उनको हम रिव्यू कर रहे होंगे। शायद मैं 19 और 18 को रिव्यू कर रहा हूँ, दो, दो टर्म्स में रिव्यू करूंगा या दो साल रिव्यू करूंगा, चार टर्म्स रिव्यू करूंगा। तो I will tell you exactly कितने क्या टाइप के सवाल आए हैं। टोटल 8 सवाल आए हैं इन चार टर्म्स में मिला के, मतलब वही बात है ऑन एन एवरेज 2 सवाल पर टर्म के आ रहे हैं और उनका स्तर क्या है वो आप खुद से एसेस कर पाओगे। आने वाले टाइम पे भी फॉरेक्स में उसी तरह के स्तर के क्वेश्चंस के एक्सपेक्ट आप कर सकते हो। ये मैं कह सकता हूं, जनरलाइज कर सकता हूं that there is good great chance कि फॉरेक्स में सवाल सिंपल आएंगे एंड जो चीजें अभी हम रिवाइज करने वाले हैं उसके आसपास आएंगे। एक आधा थोड़े से, अ, डायनामिक क्वेश्चन के लिए भी रेडी रहना चाहिए एटलीस्ट इन दिस चैप्टर। भैया क्या ये बाकी जगह लागू होता है? I would say not so much. अगर हम फॉरेक्स का ओवरऑल क्रॉस कंपैरिजन भी देखें along with CA finals as well, तो CA finals में फॉरेक्स में बहुत एक्सपेरिमेंटेशन हो रहे हैं। कम से कम लास्ट 5 साल में मैं कहूं तो फॉरेक्स में they are asking questions from various sorts. तो वो सारे क्वेश्चंस जो है वो सीएमए यूनिवर्स में कब आ सकते हैं पता तो नहीं है, लेकिन आज तक हिस्टोरिकली ज्यादा बार पूछे नहीं गए हैं।
और सीए यूनिवर्स में भी वो काफी नए हैं, मतलब सीए में भी वो थोड़े से ऐसे हैपहैज़र्ड क्वेश्चन लगते हैं जब वो सीधे एग्जाम में आते हैं। ऑब्वियसली इस तरह के क्वेश्चंस को लेकर के एक चीज दिमाग में रखनी चाहिए, एक अच्छा सटीक बच्चा ये बात जानता है कि अगर एक अलग टाइप का सवाल एग्जाम में देखने को मिला तो there is good great chance कि उसमें हम उलझेंगे, उसमें हम फंसेंगे और हमारा टाइम वेस्ट होगा। ऐसे में स्ट्रैटेजाइज कैसे करना चाहिए? स्ट्रैटेजाइज ऐसे कीजिए कि अगर थोड़ा सा भी डिफिकल्ट आपको लगता है कोई क्वेश्चन तो उसको बाद के लिए डेफर कीजिए, पहले उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिए जो आपको आते हैं। ये सिंपल, एकदम सिंपल अप्रोच हमने मेंटेन किया है इन द पास्ट, और अभी भी मैं सबको यही कहता हूं कि हमेशा ये देखते हुए चलो कि अपने से क्या बन रहा है क्या नहीं बन रहा है, एंड अकॉर्डिंगली आगे पेपर को सॉल्व करते जाओ। एक डिटेल्ड स्ट्रेटेजिकल वीडियो भी मैं आपके लिए बना दूंगा एंड उसमें भी डिस्कशन हम कर देंगे कि किस तरह SFM के पेपर को हमको रिव्यू करना चाहिए, किस तरह हमें उसे सॉल्व करना चाहिए। Will talk about that. लेकिन फॉर द टाइम बीइंग मुझे ऐसा लगता है कि इस फॉरेक्स के लेक्चर की शुरुआत कर लेते हैं। आज के इस फॉरेक्स के रिवीजन लेक्चर में हम लोग सबसे पहले सारे के सारे फॉर्मूले रिविजिट कर रहे होंगे। फॉर्मूले और उनके पीछे का जो भी इंफॉर्मेशन है, ज्ञान है, वो आपको मिलेगा। उसके बाद हम एक एक करके सवाल सॉल्व करना शुरू करेंगे। आज टोटल आठ सवालों को मैं लेकर के आ रहा हूं जो कि पिछले चार टर्म्स में से स्प्रेड आउट है। इसमें दिसंबर 19, जून 19, दिसंबर 18 और जून 18 के पेपर्स हैं। तो इन सारे पेपर्स को रिवैल्यूएट करने वाले हैं, वापस से समझने वाले हैं कि डेरिवेटिव्स किस तरह का मिक्स होकर के आता है फॉरेक्स के साथ में, और बाद बाकी फॉरेक्स ओवरऑल जनरल अगर सवाल आता तो कैसा बनता है, उन सारी चीजों के ऊपर चर्चा होगी। हम आमतौर पे अभी तक जितने रिवीजन कर रहे थे उनके पार्ट वन और पार्ट टू बना रहे थे, बट आज मेरी इच्छा है कि फॉरेक्स को एक सिंगल लेक्चर में हम लोग कंप्लीट करें। ठीक है, तो आइए शुरुआत कर लेते हैं। चलिए, सबसे पहले फॉरेक्स में एकदम बेसिक अंडरस्टैंडिंग की बहुत ज्यादा जरूरत है। अगर आप बेसिक लेवल पे कोट नहीं समझ सकते कि डायरेक्ट कोट क्या है, इनडायरेक्ट कोट क्या है, तो फॉरेक्स में बहुत उलझन हो जाएगी। इसलिए सबसे पहले दुरुस्त करने चाहिए बेसिक कॉन्सेप्ट। बेसिक कॉन्सेप्ट में जो पहली बात हमारे सामने आती है वो आती है with respect to direct and indirect quote. देखो, अगर मैं इंडियन कॉन्टेक्स्ट में समझाऊं तो इंडिया में रूपी बाई डॉलर का कोट यूज होता है। ये इंडिया के लिए एक डायरेक्ट कोट है। डायरेक्ट कोट वो कोट होता है जिसमें डोमेस्टिक करेंसी होती है ऊपर और फॉरेन करेंसी होती है नीचे। इंडिया की बात करें तो इंडिया के लिए जो हमारी डोमेस्टिक करेंसी है वो है रूपी, तो वो आप इस कोट में देख सकते हैं ऊपर की तरफ है, और जो डॉलर है वो है नीचे, और डॉलर हमारे लिए एक फॉरेन करेंसी है। तो correct way of writing any quote is direct quote, जहां पे आप अपनी करेंसी को ऊपर रखते हो और फॉरेन करेंसी को नीचे रखते हो। इसका मतलब भी यही निकल करके आता है कि अगर मान लो रुपी बाई डॉलर की वैल्यू है 80, तो इसका मतलब ये होता है कि एक डॉलर की कीमत है 80 रुपए। यह है आपके लिए डायरेक्ट कोट। नेक्स्ट आता है अपने सामने इनडायरेक्ट कोट। इनडायरेक्ट कोट इसी का जस्ट उल्टा हो जाएगा। ये इंडियन कॉन्टेक्स्ट में ही मैं बात कर रहा हूं, लेकिन करेंसी मैं अब बता रहा हूं डॉलर बाई रुपी के फॉर्मेट में। जब डॉलर बाई रुपी के फॉर्मेट में है तो ऊपर अब की बार फॉरेन करेंसी हो गई और नीचे हो गई डोमेस्टिक करेंसी। आमतौर पे ये कम ही यूज होता है, और अगर कभी कभार आ भी जाए तो आपको इसको डायरेक्ट कोट में कन्वर्ट करने के लिए इसका रेसिप्रोकल करना चाहिए। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर आपको डॉलर बाई रुपी की वैल्यू दी हुई है 0.025, तो आपको इसको रेसिप्रोकल करके रूपी बाई डॉलर बनाना चाहिए। तो रेसिप्रोकल कैसे होगा? 0.025 डिवाइड इक्वल टू वैल्यू आ रही है 40, कुछ ज्यादा ही कम हो गया वैसे, बट जो भी है रिजल्ट आपके सामने है। तो ये है आपके लिए डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कोट, दोनों में हेर फेर चलता ही रहेगा। इनफैक्ट हम एक सवाल बनाएंगे जिसमें इसका काफी हद तक यूज आएगा, तो ये कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है इसको। नेक्स्ट आते हैं इनटू बिड आस्क कोट्स। अब बिड आस्क की दुनिया ऐसी है कि अगर हम रूपी बाई डॉलर की किसी भी मर्चेंट से रेट पूछें तो वो रेट बताएंगे 82/82.50। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अगर आप एक मर्चेंट के पास जाते हो और उसको बोलते हो मेरे को डॉलर खरीदने का है, तो डीलर आपको डॉलर बेचेगा, लेकिन डॉलर बेचते वक्त they will give you a higher rate. तो वो आपको डॉलर जब बेचेंगे तो वो 82.5 में देंगे और आपको भी 82.5 में खरीदना पड़ेगा डॉलर्स। पर आपको अगर डॉलर्स निकालने होंगे, बेचने होंगे, तब क्या होगा? Then the dealer is going to buy at a lower rate and you will have to sell at a lower rate. तो आपको यहाँ पे 82 में अपने डॉलर्स को बेचने पड़ेंगे। अब इसको दो पर्सपेक्टिव से समझ लेना। पहला पर्सपेक्टिव होता है from the perspective of merchant. तो जो मर्चेंट है या जो डीलर है उसका काम यह है कि भाई हमको एक ऐसी सेल रेट ऑफर करनी है जिस रेट, जो रेट, अ, लोअर हो, और एक ऐसी बाई रेट ऑफर करनी है जो कि हायर हो। या फिर ऐसा भी समझ सकते हैं कि इनको खरीदना जिसमें है ये वो रेट लगाएंगे कम और इनको बेचना जिसमें है वो रेट होगी इनकी ज्यादा। हमारे लिए उल्टा हो जाएगा। अगर हम एक कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचें तो कस्टमर में हम जब अपनी करेंसी को बेच रहे हैं तो हमें कम पैसे मिलेंगे और जब हमें खरीदना पड़ रहा है तो हमको ज्यादा देने होंगे, ठीक है ना। तो ये बात समझिएगा, दोनों के पर्सपेक्टिव के थोड़े से डिफरेंसेस है, ख्याल रखिएगा उसका। मुझे हमेशा कस्टमर पर्सपेक्टिव पसंद आता है। कस्टमर पर्सपेक्टिव बहुत आसान है, सीधा सीधा समझ में आता है, बेचना तो कम मिलेगा और खरीदना तो ज्यादा देना पड़ेगा। तो इसमें आपकी जो पहली करेंसी की कोट है इसे हम कहते हैं बिड, दूसरी को हम बोलते हैं आस्क, ठीक है ना। यही चीज यहां लिखी है कि बिड क्या है, bid is the selling price of base currency and ask is the buying price of the base currency. ये कस्टमर के पर्सपेक्टिव से मैंने लिख रखा है। यहाँ पे ये भी बोला है कि आस्क यूजुअली बिड से ज्यादा ही होता है और ये होना भी चाहिए क्योंकि अगर आस्क बिड से ज्यादा नहीं हो तो डीलर का स्प्रेड कैसे बनेगा, डीलर की कमाई कैसे होगी। And this is the reason why ask is generally higher than the bid. Generally क्या मतलब हमेशा ही हायर रहेगा, कभी कभार इक्वल भी हो सकता है बट इक्वल के चांसेस बहुत कम होते हैं, हायर ही होगा, ठीक है, लोअर नहीं हो सकता। Next up is the concept of cross rates. Cross rates में देखो मल्टीप्लीकेशन या डिवाइड करके आपको दो या उससे ज्यादा करेंसीज के, अ, पेयर्स को लेकर के आपको एक नई करेंसी का पेयर बनाना पड़ता है। अब ये काम करने के लिए या तो इनटू करते हैं या तो डिवाइड करते हैं। कुछ ऑपरेशंस यहाँ कर सकते हैं आप, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे आपको ए बाई सी चाहिए from A by B and B by C, तो इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर दो तो A by B into B by C करने पे बी बी कट जाएगा and you will get A by C.
अब इस तरह के मल्टीपल ऑपरेशंस हो सकते हैं जहां पे कहीं इंटू होगा, कहीं पे डिवाइड होगा, तो वो आपको यहाँ मैनेज करते हुए चलना होगा। हालांकि मैंने कई सारे सिनेरियोज यहाँ पे आपके सामने रखे हैं और आपको उन सिनेरियोज को बस एक बार देखना है, ठीक है ना। यहाँ पे सारे सिनेरियोज मेंशन्ड है, क्लास में भी इसी तरह हमने पढ़ा है, एकदम सिनेरियो बना बना करके आप अपने हिसाब से समझ सकते हैं कि कैसे क्या रेट्स बनेंगी। एक और एग्जाम्पल के लिए आपको ए बाई डी का एक एग्जाम्पल और समझा देता हूं। अब ये इंटरेस्टिंग है, ध्यान रखना। अपने को चाहिए ए बाई डी, अपने पास है ए बाई बी, फिर है सी बाई बी और फिर है डी बाई सी। अब अपने को चाहिए ए ऊपर और डी नीचे, तो आप सबसे पहले ये देखो कि क्या किसी भी कोट में ए ऊपर है, तो जवाब है यस, है एकदम ए ऊपर। तो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट यही होगा, will start off with A by B. अब हमें ए बाई बी के साथ में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा एक ऐसी कोट से जिसमें बी ऊपर होता कि बी भी कट जाए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे पास नहीं दिया हुआ है बी बाई सी, उल्टा दिया हुआ है सी बाई बी। तो हम उस कोट को डिवाइड करेंगे ताकि वो जब मल्टीप्लाई में जाए तो फिर वो बी बाई सी हो जाए, रेसिप्रोकल हो जाए। तो हम यहाँ पे डिवाइड करेंगे विथ सी बाई बी। अब सी बाई बी करने से आपका सी आ जाएगा नीचे, बी ऊपर आके कट कट आ गया। अब सी नीचे तो एक ऐसी कोट चाहिए जिसमें सी ऊपर हो, दूसरी हमारे पास जो कोट है वो डी बाई सी है, तो इसको भी डिवाइड करके डालेंगे ताकि ये D by C effectively C by D हो जाए। एंड यही हमें एग्जैक्टली चाहिए, हमें ए ऊपर चाहिए था, डी नीचे चाहिए था। जहां तक बात है बी की वो कट जाएंगे, जहां तक बात है सी की तो वो भी कट जाएंगे, and we will be left with A by D which is our final cross rate. अब इसी तरह से आपको दिमाग लगाना है, कब मल्टीप्लाई होगा कब डिवाइड होगा, उसका ख्याल रखना है। एक बात का और ख्याल रखना है कि अगर आपका डिवीजन ऑपरेशन होगा तो उस केस में दोस्तों यहां डायगोनल रूल लगेगा। What is diagonal rule? Diagonal rule is a rule कि आपको डिवाइड जब करना है तो उस समय बिड से करना है या फिर आस्क से करना है, ये आपको समझना पड़ेगा। क्लियर? तो ये चीज का ख्याल रखिएगा, एक बार इस रूल को देखिएगा, डायगोनल रूल की हम प्रैक्टिस अच्छे से करेंगे। इसके अलावा अब हमें नेक्स्ट जो देखना है वो है आर्बिट्राज प्रोसेस। अब आर्बिट्राज प्रोसेस इंटरेस्टिंग है, <clears throat> इनफैक्ट ज्यादातर सवाल इसी कॉन्सेप्ट के इर्द गिर्द आते हैं। आर्बिट्राज में ये होगा कि आपको एक क्रॉस रेट कैलकुलेट करनी पड़ेगी और आपको ये चेक करना है कि वही क्रॉस रेट जो आपने कैलकुलेट करी है क्या उसका कोई डीलर का कोट अवेलेबल है क्या। अगर कोई डीलर ने कोट दिया और उसका कोट आपकी क्रॉस रेट से ज्यादा है, तब आपको एक काम करना है कि उस डीलर को जाकर के बोलना है कि भाई हम करेंसी सेल करेंगे तुम्हारे पास एट your coat, और खुद को क्रॉस रेट के रूट से यानी इंटर मार्केट या इंटर बैंक या बैंक रूट से, इंटर बैंक तो क्या बोलना, बैंक रूट से जाकर के या डीलर रूट से जाकर के या मर्चेंट रूट से जाकर के हमें बाकी ट्रांजैक्शन कंप्लीट करने होंगे। आर्बिट्राज तभी होता है जब प्राइसिंग डिफरेंसेस हो in the dealer's quote versus the quote that we have calculated. तो क्रॉस रेट हमेशा ध्यान रखिएगा, आपके क्रॉस रेट से अगर डीलर की रेट ऊपर है तो डीलर का सेल करेंगे और अपने लेवल पे खरीदारी जैसे करना है करेंगे। उसका पूरा प्रोसेस है, देखेंगे सवाल में। नेक्स्ट है कोटेड रेट अगर डीलर का कम हो जाए तो, तो डीलर से रेट खरीदेंगे।
डीलर से हम खरीदेंगे और बाद बाकी जो सेल करना है वो बैंक रूट में कैसे करेंगे उसका व्यवस्था करना होगा। हमेशा आर्बिट्राज के सवाल में स्टार्टिंग पॉइंट अगर आपको पता चल जाए तो क्लैरिटी आ जाती है। ऑब्वियसली थोड़ा सा मेहनत है इन सवालों में, लेकिन फिर भी एक शुरुआती क्लैरिटी बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ये हमेशा समझिएगा कि डीलर का कोट हमारे कैलकुलेटेड कोट से जो थ्योरेटिकली क्रॉस रेट हमने कैलकुलेट किया है उससे ज्यादा है कि कम, बस ये देखो ज्यादा है तो डीलर के यहाँ जाके बेचेंगे और अगर कम है तो डीलर के यहाँ जाके खरीदेंगे, ठीक है ना। ये चीज का एक ख्याल रखना, ये आर्बिट्राज प्रोसेस है। नेक्स्ट आता है forward rates. Now forward rates are interesting. Forward rate सबसे पहले इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि हम आमतौर पे एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते हैं जाकर के अपने डीलर के साथ में फॉर करेंसी ट्रांजैक्शंस। अब ये फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जब आप कर रहे हैं तो खरीदने और बेचने दोनों का हो सकता है, तो जाहिर सी बात है आपको बिड और आस्क दोनों कैलकुलेट करना पड़ेगा फॉरवर्ड फॉर द फॉरवर्ड। अब ये कैलकुलेट करने के लिए पहला तरीका होता है कि आपके पास स्वैप रेट हो। स्वैप रेट क्या होता है भैया? स्वैप रेट होता है बेसिकली एक ऐसे पॉइंट्स या ऐसे स्वैप पॉइंट्स होते हैं जो कि आपको अपने स्पॉट रेट पे ऐड या फिर लेस करना पड़ेगा in order to determine your forward rate. अब इसके पीछे एक सीधा सा कानून ये है कि अगर आपके स्वैप पॉइंट्स को आप ऐड करो और उससे जो स्प्रेड है बिटवीन बिड एंड आस्क अगर वो वाइडन हो जाए तो फिर ऐड करो, पर अगर आप उसे ऐड करो और आप देखो कि आपका जो स्प्रेड स्पॉट में मान लो स्प्रेड था 20 बेसिस पॉइंट्स का, ठीक है, 20 बेसिस पॉइंट्स नहीं बोलेंगे, 20 पॉइंट्स ही बोलना चाहिए, बेसिस पॉइंट्स तो परसेंटेज हो जाते हैं, ठीक है ना। अगर मान लो आपके, अ, स्पॉट का जो स्प्रेड है वो था 20 और वहीं पे आपका जो स्प्रेड आ रहा है in forward after adding the swap points वो आ रहा है 16, तो ये एक्सेप्टेड नहीं है। उस केस में आपको स्वैप पॉइंट्स को ऐड नहीं करके लेस करना पड़ेगा। तो ये इसके पीछे का एक कानून है, इसका ख्याल रखना है कि हमेशा फॉरवर्ड का जो स्प्रेड होगा वो स्पॉट के स्प्रेड से होना चाहिए ज्यादा। इस एक चीज का ख्याल रखना है और कुछ भी इसमें खास बात नहीं है। इसके अलावा एक इंटरेस्टिंग थ्योरी हम लोग पढ़ते हैं in the name of interest rate parity. ये इंटरेस्ट रेट पैरिटी जो है उसके लिए आप फॉर्मूला लगाते हैं 1 year forward is equal to spot rate into 1 plus rate divided by 1 plus rate. अब यहाँ ये रेट क्या है? रेट पहला तो नॉमिनल रेट है, ठीक है ना, नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट है, ये रिस्क फ्री रेट है। और आप जिस देश की करेंसी को ऊपर रख रहे हो उसी देश की रेट लेनी है ऊपर में। जैसे अगर आपकी कोट है रूपी बाई डॉलर तो रूपी की रेट होगी ऊपर और यूएस की रेट होगी नीचे। ऑब्वियसली इसमें एक चीज और है कि हर बार एक साल दो साल का तो आएगा नहीं, कई बार महीनों का भी कैलकुलेशन आता है। तो इन that case आपको ये जो रेट है इसको इंटू एन बाई ट्वेल्व करना पड़ सकता है, तो इस चीज के लिए प्रिपेयर्ड रहिएगा। इन that case हम अपनी रेट को इंटू एन बाई ट्वेल्व करेंगे, फिर उसका फैक्टर बनाएँगे by adding 1 to it. तो ये एक चीज का ख्याल रखना है। रेट बहुत सिंपल है, you need to calculate forward rate, for that spot rate लीजिए और उसमें 1 प्लस are और 1 प्लस are लगा दीजिए। ऊपर रेट होगी जिसकी करेंसी ऊपर, नीचे रेट होगी जिसकी करेंसी नीचे। ये नॉमिनल इंटरेस्ट रेट्स हैं जिसमें रिस्क फ्री रेट आपको लेनी है।
नेक्स्ट आता है फॉरवर्ड प्रीमियम या डिस्काउंट। एक बार आपके पास में फॉरवर्ड का रेट आ जाए तो आपको ये पता करना कोई मुश्किल नहीं है कि हमारा फॉरवर्ड का जो रेट है वो एक प्रीमियम पे ट्रेड कर रहा है या डिस्काउंट पे। इसके लिए एक फॉर्मूला लगाना है और वो फॉर्मूला ये है कि आपको F minus S divided by S करना है इंटू हंड्रेड करना है। इंटू हंड्रेड करके आप ट्वेल्व बाई एन से भी इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं अगर आपको एनुअलाइज्ड मैनर में इसका रिजल्ट देना है तो। एक सवाल इस पे भी हम प्रैक्टिस करेंगे, you will get to learn how to, uh, solve this, लेकिन ये बहुत आसान है। आपको फॉरवर्ड रेट में से स्पॉट रेट घटाना है, डिवाइड करना है by spot rate into hundred into twelve by N annualise करने के लिए। अगर आपको एनुअलाइज नहीं करना है तो ट्वेल्व बाई एन मत करना। अब इसमें फॉरवर्ड प्रीमियम या डिस्काउंट जो आपको कैलकुलेट करना पड़ा, इसके लिए एक फॉरवर्ड रेट और स्पॉट रेट चाहिए। वो कहां से मिलेगा? Spot will be given in the question. Forward आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा या तो स्वैप पॉइंट से या फिर इंटरेस्ट रेट पैरिटी से। वो दोनों ही चीजें अभी हमने रिव्यू करी हैं, उससे आएगी फॉरवर्ड रेट। ये बात ध्यान रखना कि यूजुअली देख के भी बताया जा सकता है, फॉरवर्ड रेट अगर हमारे स्पॉट रेट से ज्यादा है, इन that case हमारा जो करेंसी है वो एक प्रीमियम पे ट्रेड कर रहा है, और अगर हमारा फॉरवर्ड हमारे स्पॉट रेट से कम है, in that case our currency is trading at a discount. हमेशा आपको यही देखना है कि जो भी प्रीमियम या डिस्काउंट आ रहा है वो हमेशा बेस करेंसी के पर्सपेक्टिव से आता है। तो जब आपका फॉरवर्ड आपके स्पॉट से ज्यादा है in rupee by dollar quote, तो आपका जो प्रीमियम आएगा ना, वो प्रीमियम दरअसल डॉलर्स में प्रीमियम है, ठीक है। So whenever we will state, we will say that dollar is trading at a premium rather than saying rupee is trading at a premium. तो हमेशा आपका जो थॉट प्रोसेस है वो हमेशा बेस करेंसी का होना चाहिए, और अगर बेस करेंसी को देखते हुए आपका फॉरवर्ड स्पॉट से ज्यादा है तो हम उसे कहेंगे forward premium. Clear for the base currency. इसके अलावा बिड आस्क के केस में भी आपको एवरेज कोट निकालना पड़ सकता है और फिर उस पे आप कैलकुलेट करोगे अपना प्रीमियम या डिस्काउंट। तो ये काफी इंटरेस्टिंग चीज है। आपको बिड और आस्क दिया रहेगा, स्पॉट का भी और फ्यूचर्स का या फॉरवर्ड्स का भी। तो उस केस में आप क्या करें, बिड का निकाले अलग से या फिर आस्क का। तो हम बिड और आस्क की एवरेज लेंगे for both spot as well as forward rate, और फिर उनके डिफरेंशियल से हम पता करेंगे कि हमारा कैसे कैलकुलेशन आएगा फॉर फॉरवर्ड प्रीमियम और डिस्काउंट। इसके अलावा ये बात भी ध्यान रखना, अगर एक करेंसी फॉरवर्ड प्रीमियम में है तो दूसरी करेंसी फॉरवर्ड डिस्काउंट में होगी, लेकिन दोनों की परसेंटेज सेम नहीं होगी। कई बार हम ये गलती करते हैं कि एक करेंसी पांच परसेंट के प्रीमियम पे है तो दूसरी पांच परसेंट के डिस्काउंट पे, ऐसा नहीं होगा, डिस्काउंट थोड़ा कम होगा पांच परसेंट से। अब वो कितना होगा, for that we will have to again calculate by taking that currency in our denominator. ठीक है, थोड़ा सा समस्या रहेगा। इसमें क्या करना होगा, इसमें आपको अपने स्पॉट और अपने फॉरवर्ड दोनों को रेसिप्रोकल करके कैलकुलेट करना पड़ेगा इनडायरेक्ट कोट, और इनडायरेक्ट कोट्स को कंपेयर करना होगा in order to find out the correct, uh, percentage discount in case of the other currency. तो ये इंटरेस्टिंग है, ध्यान रखना इस बात का।
नेक्स्ट आता है आर्बिट्राज प्रोसेस। अगेन इस पे भी एक आर्बिट्राज प्रोसेस बन सकता है। अगर आपको ये पता चला कि डीलर का कोट रुपी बाई डॉलर का फॉरवर्ड का रेट आपके थ्योरेटिकल फॉरवर्ड रेट से ज्यादा है। Now what is theoretical forward rate? यही जो आपने इंटरेस्ट रेट पैरिटी में कैलकुलेट किया। अब इंटरेस्ट रेट पैरिटी के हिसाब से अगर आपका डॉलर का रेट आता है मान लो 82 रुपीस और डीलर कोट दे रहा है 85 का, तो समझ जाना प्राइसिंग में गड़बड़ है एंड आप वहां आर्बिट्राज कर सकते हो। करना क्या होगा भैया, सिंपल है, अगर आपके डीलर के कोट आपको महंगे लग रहे हैं तो आप डीलर के कोट पे सेल करो। सेल करके आप क्या करोगे, आप बोरो करोगे रिस्क फ्री रेट पे और डॉलर्स इमीडिएटली बाय करके स्पॉट रेट पे इन्वेस्ट कर दोगे रिस्क फ्री रेट में। तो काफी कुछ हो रहा है यहाँ पे। आप सबसे पहले रुपी में बोरो करोगे, रुपी में बोरो करके आप आ, उन्हीं रुपयों को कन्वर्ट करोगे डॉलर्स में, फिर डॉलर्स में आप जाकर के इन्वेस्ट कर दोगे and at the end dealer का जो डॉलर्स है उसको बेचना जितना है वो पता चल जाएगा। एक प्रॉपर प्रोसेस है इसका, अगेन इस पे सवाल आएगा तो अच्छे से समझेंगे। नेक्स्ट है फिशर इफेक्ट। फिशर इफेक्ट बहुत सिंपल है, हम वन प्लस नॉमिनल रेट को कैलकुलेट करने चाहें तो उसके लिए हमें वन प्लस रियल रेट और वन प्लस इन्फ्लेशन प्रीमियम को आपस में प्रोडक्ट करना पड़ता है। ऐसे में अगर आपको नॉमिनल रेट पता करनी है तो ये वाला फॉर्मूला लग जाएगा जिसमें प्लस वन वहां से निकल करके माइनस वन बन जाएगा। ये आपके लिए फिशर इफेक्ट। इसी फिशर इफेक्ट को आगे और बढ़ाएं तो आ जाता है purchasing power parity. Purchasing power parity हमको ये बताता है कि जो दो करेंसी के बीच में जो डिफरेंस आ जाता है प्राइसिंग में, करेक्ट, वो आता है या डिफरेंस आता है कोट में, वो आता है only because of the interest rate differential, and interest rate differential जो आता है वो आता है because of the inflation rate differential. तो परचेजिंग पावर पैरिटी का ये कहना है कि आपके दो करेंसीज की रियल रेट तो कांस्टेंट ही होती है, सेम होती है, लेकिन फिर भी उनकी नॉमिनल रेट का डिफरेंस होने का रीजन है inflation premium, and that is why हम इन्फ्लेशन प्रीमियम के भी फैक्टर से ये काम कर सकते हैं जो काम हम करने वाले थे with the nominal risk rates in interest rate parity. इस फॉर्मूले में अगर आप देखेंगे तो हम एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट कैलकुलेट कर रहे हैं, और ये एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट कैलकुलेट करने का तरीका क्या है, आप इन्फ्लेशन के डिफरेंस के फैक्टर्स देख लो। तो इंडिया में जो इन्फ्लेशन होगा उसको हम ऊपर वाले फैक्टर में डालेंगे और यूएस में जो इन्फ्लेशन का रेट होगा उसको हम नीचे वाले फैक्टर में डालेंगे। काफी आसान और सीधा तरीका है, फॉलो करने से समझ में आएगा कैसे सॉल्व होगा। इसके अलावा हेजिंग पे बहुत सवाल आएंगे, क्लास नोट्स को रेफर करना बहुत ज्यादा जरूरी है, इसको रिवीजन के दौरान समझाना मुश्किल है, तो हम हेजिंग करेंगे, अभी सवाल प्रैक्टिस करेंगे जिसमें फॉरवर्ड हेजिंग मैं आपको सिखाऊंगा, मनी मार्केट हेज पे भी सवाल है वो भी करवाऊंगा, and I think currency options पे भी हेजिंग का कोई ऑप्शन होगा तो वो भी देखेंगे, नहीं होगा तो क्लास नोट्स रेफर करने पड़ेंगे। ये ऐसे एरियाज हैं जिनको अगर आपने क्लास नोट्स नहीं देखे तो नहीं होगा, तो ये इतना सा एरिया है, ध्यान रखना। मैं दो चीज तो डेफिनेटली अभी सॉल्व करवाऊंगा, फॉरवर्ड और मनी मार्केट हेज। इसके अलावा शायद करेंसी ऑप्शंस पे सवाल नहीं आए होंगे कभी, तो शायद ये कवर होगा नहीं होगा देखा जाएगा।
फाइनली करेंसी स्वैप भी है। करेंसी स्वैप अगेन इसमें कोई एक्सप्लेनेशन की दरकार नहीं है, सवाल आएगा वी विल सी किस तरह से स्वैप क्रिएशन हमें करनी है। इसका कानून बस इतना सा होता है कि एक देश को एक करेंसी में लेना है कोई लोन और दूसरे देश को दूसरी करेंसी में लोन लेना है। हम इनके इच्छा के विरुद्ध, इन दोनों की रिक्वायरमेंट्स के विरुद्ध दोनों को उल्टा लोन अप्लाई करने के लिए कहते हैं। फिर बोलते हैं अपने प्रिंसिपल्स को एक्सचेंज करो, time to time interest exchange करो और लास्ट में जब लोन चुकाने की बारी आए तो अपने वापस प्रिंसिपल को री एक्सचेंज कर लो। काफी इफेक्टिव तरीका है अपने इंटरेस्ट कॉस्ट को कम करने के लिए और ये एक ऐसे सिनेरियो में प्रैक्टिस होता है जहां पे आप दो अलग-अलग करेंसीज में डील कर रहे हो। अगेन इस पे ज्यादातर सवाल तो डेरिवेटिव्स में हमने बनाए हुए हैं स्वैप पे, पर फिर भी करेंसी स्वैप एक अलग कैटेगरी है जिसको फॉरेक्स में भी हम लोग देख रहे होंगे। ठीक है, चलो परफेक्ट है। इसी के साथ ये रिवीजन का मोटा-मोटा सेगमेंट कंप्लीट होता है। इस पूरे रिवीजन में ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपको बीच-बीच में डेरिवेटिव्स के कुछ-कुछ एप्लीकेशंस करने पड़ेंगे जो मैंने यहाँ पे अभी फिलहाल कवर नहीं किए। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर हमने कोई फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट एंटर किया है तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कैसे करते हैं वो हमें आना चाहिए। ये फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की कैंसिलेशन के ऊपर में मैंने आपको डेरिवेटिव्स में रिवीजन कराया हुआ है कि किस तरह फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करते हैं, किस तरह नए कॉन्ट्रैक्ट्स में रोल ओवर करते हैं, तो वो सारी चीजें वहां डेरिवेटिव्स में कवर की हुई है। तो फॉरेक्स में उसका एप्लीकेशन होगा but that is not a part of forex understanding. ठीक है, फॉरेक्स में जो मेन मेन बातों का आपको अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए वो ये है, एंड बाद बाकी चीजें जो है डेरिवेटिव्स के रिविजन करना पड़ेगा। अगेन ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फलक्रम है जहां मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक डेरिवेटिव्स रिवाइज नहीं किया है तो प्लीज फॉरेक्स में थोड़े सतर्क रहिएगा, because this is where you will face a lot of questions which are mixed with derivatives and forex. तो डेरिवेटिव्स रिवाइज करना जरूरी है। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये रिवीजन इतना होने के बाद में अब नेक्स्ट हम लोग जो कर रहे हैं वो सवालों में आएंगे। सवाल मैंने जैसे आपको कहा मैं चार टर्म के क्वेश्चंस कवर कर रहा हूं और ये चारों टर्म में मिला के आठ क्वेश्चंस आए हैं। On an average two questions per term, कभी कभार तीन आते हैं, कभी कभार एक भी आता है, तो वो होता रहता है, but yes on an average दो क्वेश्चन फॉरेक्स से आते हैं। फिलहाल दिसंबर उन्नीस का जो सवाल था वो शायद सबसे ट्रिकीएस्ट क्वेश्चन था, तो इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन उसके बाद वाले क्वेश्चंस को पहले रिव्यू करना शुरू करते हैं। I will get started with question number two first. मेरी बात फिर से याद रखिएगा, हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन को फिलहाल स्किप कर रहे हैं क्योंकि वो थोड़ा सा टेक्निकल है। We will first start with December two thousand nineteen का दूसरा सवाल जो कि छह मार्क्स के लिए आया हुआ है। तो ये सवाल क्या है, प्लीज एक बार पढ़िए। ग्लोबल लिमिटेड एक इंडियन कंपनी है जिसको पांच लाख डॉलर्स, फाइव लाख डॉलर्स की दरकार है। कब से दरकार है? नाइंटी डेज के बाद में। ठीक है, इनको इंफॉर्मेशन ये दिया कि आज के आज एक स्पॉट रेट अवेलेबल है और ये जो स्पॉट रेट अवेलेबल है वो है सिक्सटी नाइन फिफ्टी पे। अब इसको ढंग से पढ़िएगा, ठीक है, this is not sixty nine slash fifty, this is sixty nine dot five, correct. So basically आज की डेट पे जो रुपी डॉलर की रेट चल रही है वो है सिक्सटी नाइन फिफ्टी की। इसके अलावा नाइंटी डेज का एक फॉरवर्ड रेट भी हमारे पास अवेलेबल है एंड नाइंटी डेज का जो हमारे पास फॉरवर्ड अवेलेबल है वो है सेवेंटी वन फिफ्टी में।
आपको बोला है कि यूएस और इंडिया में अगर आप डिपॉजिट या बोरो करो तो उसकी कोट्स यहाँ पे दी हुई है। आपको पूछा है कि क्या हम यहाँ पे कोई स्ट्रैटेजी लगा सकते हैं मनी मार्केट हेज का वर्सेस नो हेज का, और कंप्यूट कर सकते हैं कि क्या हमारा कोई नेट एडवांटेज है या नहीं है। हमें दो डेसिमल प्लेसेस में इसकी कैलकुलेशन करके दिखानी है। तो ये है इसका सवाल, सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल है। सबसे पहले नो हेजिंग एक्सपीरियंस की बात कर लेते हैं, ठीक है। नो हेजिंग एक्सपीरियंस हमें क्या कहता है? नो हेजिंग एक्सपीरियंस हमें ये कहता है कि भैया हम कोई हेज वेज करेंगे नहीं, जो होगा उसको देखा जाएगा, ठीक है। तो जो होगा उसे देखेंगे, कोई बात नहीं, ठीक है। इसके अलावा हमें यहाँ पे ये देखना है कि भैया मनी मार्केट हेज में हम क्या-क्या कर सकते हैं। मनी मार्केट हेज में ये होता है कि जैसे मान लो आपको यहाँ पे पांच लाख डॉलर्स की दरकार है, ठीक है, तो हम आज ही एक ऐसी व्यवस्था बैठाएंगे कि हम डॉलर्स में इन्वेस्ट कर दें आज ही, टुडे फॉर 90 डेज। कैसे करें इन्वेस्ट? ताकि जो हमारा मैच्योरिटी अमाउंट है वो आए फाइव लैक्स डॉट। तो हमें फाइव लैक्स की दरकार पड़ेगी। हम एक ऐसी इन्वेस्टमेंट आज ही कर देते हैं जिससे हमें फाइव लाख डॉलर्स मिल जाएंगे कब? 90 डेज के बाद। ऑब्वियसली आप कहेंगे कि सर ये कहां से आएंगे, where will we get this from? तो बहुत सिंपल है, आपको ये डॉलर्स में इन्वेस्ट करने के लिए आज के आज कुछ रुपए उधार लेने पड़ेंगे। You will borrow certain rupees, कितने पता नहीं, लेकिन करेंगे जरूर। We will borrow certain rupees at risk free rate, ये हमारा अजम्पशन रहता है कि हम रिस्क फ्री रेट पे बोरो कर पाएंगे, एंड इसको हम इमीडिएटली, uh, एक्सचेंज करवा लेंगे यूजिंग स्पॉट रेट, ठीक है। तो स्पॉट रेट पे आज के आज ये एक्सचेंज हो जाएगा। स्पॉट रेट आपकी जानकारी के लिए बता दूं 69.50 है। तो इससे हमें ये भी पता चल जाएगा हमें कितने रुपए बोरो करने हैं। जाहिर सी बात है बोरो करोगे तो उस पे इंटरेस्ट भी लगेगा, तो आफ्टर इंटरेस्ट हमारा मैच्योरिटी पे इसका क्या अमाउंट आएगा ये हमें कैलकुलेट करना है under what, under this money market rules, ठीक है ना। तो मनी मार्केट स्ट्रेटेजी सबसे पहले हम फॉलो करेंगे एंड we will see कि किस तरह से हमारे यहाँ पे टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट हमें मिलेगा, ठीक है। आओ जी इसको एक बार पहले मनी मार्केट के हिसाब से सॉल्व करते हैं। चलो एकदम सिंपल हिसाब रखते हैं। अपने को आज डॉलर्स में इन्वेस्ट करता है, तो मैं यहाँ मनी मार्केट हेज का आपको स्टाइल बता रहा हूं। हम पहले स्टेप में डॉलर्स में इन्वेस्ट करेंगे। इन्वेस्ट कितना करना है भाई? हमें इतना इन्वेस्ट करना है कि हमें पांच लाख रुपए मिल जाएं, पांच लाख डॉलर्स एक्चुअली मिल जाएं, ठीक है। कितने दिन बाद? 90 डेज बाद। वैसे 360 डेज लेना है कि 365? कुछ बोला है? कुछ खास बोला नहीं, तो 360 डेज लेके करेंगे, इजी आंसर आएगा।
तो देखो मेरी बात, आप अगर यूएस में इन्वेस्ट करते हैं, डिपॉजिट करते हैं यूएस में, तो 1.25% की आपको रेट यहाँ पे मिलेगी, करेक्ट। तो यहाँ पे 1.0, अच्छा एक चीज और ध्यान रखिए, ये रेट जो है ना ये 90 डेज की रेट है, तो आपको इनको इंटू 90 बाई 360 करने की दरकार नहीं है, ये 90 डेज की रेट है। तो 90 दिन का 1.25% इफेक्टिवली यूएस का इंटरेस्ट रेट मिलता है आपको। तो आपको डिवाइड करना है अपनी रिक्वायरमेंट को, तो आपको पता चल जाएगा कि आपको कितने रुपए आज इन्वेस्ट करने पड़ेंगे। So your answer is 5 lakh divided by 1.0125, 5 lakh divided by 1.0125. So this is 493 827, बोला है दो डेसिमल्स तो दो डेसिमल्स ले लीजिएगा, 0.16। तो इतना आज हमें इन्वेस्ट करना है इन डॉलर्स। जाहिर सी बात है हमारे पास पैसे नहीं है इतने, तो हमें आज कुछ बोरो करना पड़ेगा रुपए। कितने रुपए बोरो करने पड़ेंगे वो डिपेंड करता है हमें डॉलर्स कितने चाहिए। हमें डॉलर्स चाहिए 493 827.16, और आज की डेट पे जो रेट चल रही है डॉलर्स की वो है 69.5। तो हमें कितने रुपयों की दरकार पड़ेगी इनटू 69.5, तो हमें आज दरकार पड़ेगी 34, 34 मिलियन आ रहा है, 34320987 का हमें आज इतने रुपयों की दरकार पड़ेगी, तीन करोड़ तिरालीस लाख एंड समथिंग। जाहिर सी बात है इस पे हम ये भी चेक करेंगे कि हमको रीपेबल अब कितना होगा आफ्टर 90 डेज, रीपेबल आफ्टर 90 डेज। तो अब इसमें ध्यान रखिएगा आपको बोरो करना है इतना अमाउंट, इस अमाउंट को बोरो करने के लिए इंडिया में जो बोरोइंग रेट चल रही है वो है 3%, तो आपको इसको इंटू 1.03 करना है। सो 34 32 09 87, 34320987 इंटू 1.03, तो आपका जो टोटल पेबल आ रहा है, जो आपका टोटल पेबल आ रहा है वो आएगा three five three five zero six one seven, ठीक है, 35350617। एक बार इसको ऑब्जर्व करें प्लीज। ये आपका मनी मार्केट हेज में फाइनल पेबल आइटम आ रहा है 35350617। क्लियर?
डन, चलो ये डन हुआ। नेक्स्ट हमें हेज नहीं करना है। अगर हमें हेज नहीं करना है तो हमें एक एस्टिमेटेड, एक एस्टिमेटेड स्पॉट प्राइस चाहिए। क्लियर? हमें एक एस्टिमेटेड स्पॉट प्राइस चाहिए, तो वो एस्टिमेटेड स्पॉट प्राइस भी जो होगा ना वो यहाँ दिया हुआ ही नहीं है। आप अगर सवाल में देखोगे तो दिस इज नॉट गिवन एक एस्टिमेटेड स्पॉट प्राइस क्या होगा। ज्यादा से ज्यादा आप बोल सकते हैं 71.5 हमारा फॉरवर्ड रेट है। So are we going to expect this? Maybe yes. अगर हम ये मानते हैं कि हमारा estimated spot price is equal to our forward price, तो हम अपने नो हेजिंग सिनेरियो को आगे बढ़ा करके सॉल्व कर सकते हैं। शायद हम यही कर रहे होंगे तभी जाकर के ये सवाल कंप्लीट होगा, नहीं तो एस्टिमेटेड स्पॉट प्राइस ढूंढते रह जाएँगे। सो आइए फॉरवर्ड रेट कैसे निकलेगा या, अ, नो हेजिंग में क्या होगा वो समझिए। सो नो हेजिंग में आपको देखने को मिलेगा that estimated spot price at the end of 90 days is equal to estimated spot price at the end of 90 days is equal to how much? 71.50. तो अगर हम अपने डॉलर्स जो हमें पे करने हैं, करेक्ट, उनको हम वेट करें और पूरे 90 दिन बाद ही पे करना चाहें तो उस दिन प्राइस हो जाएगा रुपी बाय डॉलर का 71.5 एंड अकॉर्डिंगली हमें 5 लाख डॉलर्स जब इसको कन्वर्ट कराने होंगे तो कितने रुपए लगेंगे? सिंपल है, rupee needed is equal to हमें चाहिए 5 लाख डॉलर्स और डॉलर्स की रेट चल रही है 71.5 पर डॉलर, तो इसका वैल्यू आ रहा है 5 लाख इंटू 71.5, सो ये आ रहा है 35,750,000। आप कंपेयर कर सकते हैं, आप जब हेजिंग कर रहे थे मनी मार्केट के थ्रू तो आपको जो आउटफ्लो पड़ रहा था वो था 353,50617, और आप जब हेजिंग कर रहे हैं through I would say forward, वैसे हेजिंग नहीं कर रहे हैं तो आपको पड़ रहा है 357,500,000। तो ऑब्वियसली आपको यहाँ पे एक एक्स्ट्रा आउटफ्लो देखने को मिल रहा है। अगर आप बिना हेज किए जाओगे तो आपको ज्यादा पैसे देने पड़ेंगे, आप हेज करोगे तो डेफिनेटली कुछ फायदा होगा। कितना फायदा कैलकुलेट कर लेते हैं। हमको यहाँ नेट गेन जो होगा because of money market hedge is equal to 35750000 minus 35350617।
So this is rupees 399, 383. This is going to be our net gain in this situation. बहुत ही simple and I think answer match होता है, एक रुपए का अंतर है, कोई खास फर्क नहीं है। एक बार रिव्यू कर लीजिए, वेरी सिंपल। मैंने नो हेजिंग को कंपेयर किया है with our money market hedge and the result और the difference is 399, 383। क्या आपने ऑब्जर्व? डन, आगे बढ़ना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 ये जून 2019 में आया हुआ है for 8 marks and this is around the concept of swap. अब देखने में ये लग रहा है करेंसी स्वैप, लेकिन सही मायने में ये डेरिवेटिव्स का ही क्वेश्चन है। क्यों? क्योंकि इसमें करेंसी की बात सिर्फ ऊपर इतनी सी है, यूएसडी 50 मिलियन डॉलर्स, जो कि किसी भी स्टूडेंट को ना एक बार पढ़ते ही ऐसा लगेगा ये तो फॉरेक्स का सवाल है, जबकि ये नहीं है, ये डेरिवेटिव्स का है। डेरिवेटिव्स में जैसे हम लोग स्वैप सॉल्व करते हैं वैसे यहाँ करेंगे, आसान है, डिस्कस करते हैं। दो कंपनियां हैं एक्स एंड वाई, दोनों को 50 मिलियन यूएस डॉलर्स रेज करने हैं। आपको बोला है कि एक्स कंपनी को जो रेट्स मिल रही हैं, फिक्स रेट मिल रही है 7.5 की और फ्लोटिंग मिल रहा है लाइबोर प्लस 25 बेसिस पॉइंट का। वाई को मिल रहा है फिक्स रेट ऑफ 8.45, जबकि फ्लोटिंग मिल रहा है लाइबोर प्लस 37 बेसिस पॉइंट्स का। 37 बेसिस पॉइंट्स का मतलब हो गया 0.37 परसेंटेज। यहां बोला है कि बैंक बी जो है वो कमीशन 0.2% लेना चाहता है। यहां लिखा तो है फुल्ली बॉर्न बाय वाई, पर आगे जाकर के एक कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट आपको देखने को मिलेगा, मैं बताऊंगा आपको। तो यहां बोला है कि जो 0.2% है ये पूरा का पूरा कमीशन कौन बियर करेगा? बियर करेगा वाई। अच्छा ठीक है, यहां बोला है कि एक इंटरेस्ट रेट स्वैप ये अरेंज कर सकता है बिटवीन एक्स एंड वाई। अब यहां जो जो बोला है उसका ध्यान रखना, एक्स को फ्लोटिंग चाहिए, एक्स को फ्लोटिंग चाहिए तो हम इसको फिक्स दिलवाएंगे। ये एकदम स्वैप की बेसिक कानून है, जो जिसको चाहिए वो उसको नहीं देना है, कुछ और देना है। तो अगर उसको फ्लोटिंग चाहिए तो हम उसको दिलवाएंगे क्या? फिक्स। ठीक है, वहीं पे अपने वो बोला है वाई को चाहिए फिक्स, भैया वाई को फिक्स चाहिए तो वाई को हम दिलवा देंगे फ्लोटिंग। भैया इसका फायदा क्या होगा मैं बता दूंगा। इसके अलावा अपने को बोला है कि वर्कआउट करो किसका कितना पेबल और रिसीवेबल है in the swap in percentage terms, and अपने को ये बताओ कि आ, कितना बेनिफिट हुआ after commission which are shared between X and Y in the ratio of 60-40. Now this is a contradictory statement. अब ये कॉन्ट्राडिक्टरी क्यों है समझिए। यहां बोला है कि जो भी बेनिफिट होगा कमीशन काटने के बाद वो फिर हमको एक्स और वाई में बांटना है इन द रेशियो ऑफ 60-40। जबकि ऊपर बोला था कि आप बैंक बी का जो कमीशन है वो सिर्फ वाई बियर करेगा। गलत है ये। कैसे? क्योंकि अगर सिर्फ वाई को बियर करना होता तो हम बिफोर नहीं, आप सॉरी, आफ्टर नहीं बिफोर कमीशन अपने बेनिफिट्स को स्प्लिट कर रहे होते और स्प्लिट करने के बाद में बी को बोलते कि तुम उसका कमीशन पे करो। क्या ऐसा हो रहा है? नहीं, इन्होंने दोनों लाइनों में फंसा करके सवाल बनाया है जो कि गलत है। आपको अगर आफ्टर कमीशन बोला है तो इसका मतलब यही निकलता है कि एक्स और वाई दोनों इकट्ठे मिल करके जो भी बेनिफिट आएगा उसमें से कमीशन पे करेंगे और उसके बाद जो बचेगा वो एक दूसरे को लेकर के जाएंगे एक दूसरे के साथ, ठीक है ना, या एक दूसरे में बांटेंगे सिक्सटी फोर्टी में। तो यहां ऊपर जो लिखी हुई बात है ये फुल्ली बॉन्ड बाय वाई, सच बताऊं तो ये बात हो गई एकदम इररिलेवेंट। अब बोलने के लिए आसान लगता है इररिलेवेंट, बट सही मायने में ये सवाल गलत है। कोई बात नहीं, आगे बोला इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट भी बता देना एक्स वाई का after getting the gains from the swap, वो तो हम बताएंगे ही, और बताना है किसने कितने डॉलर्स एक्चुअल में बचाए एक साल में। आसान है, आइए डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगा अबाउट एक्स और वाई, ये कर क्या रहे हैं पहले तो इसकी बात करते हैं। अब यहां सवाल में बोला था कि एक्स को फ्लोटिंग चाहिए, फ्लोटिंग चाहिए तो हमने इसको जबरन जबरन दिलवा दिया क्या, फिक्स। तो इसका आउटफ्लो हमने फिक्स करवा दिया 7.5% पे, और वाई को चाहिए था फिक्स, इसको हमने बोला तुम जाकर के फ्लोटिंग करो। अब ऐसा हम करवा क्यों रहे हैं, रीजन बताता हूं। ऐसा हम इसलिए करवा रहे हैं क्योंकि अगर ये लोग अपनी मन मर्जी करते, अगर ये अपनी मन मर्जी करते, यानी एक्स को क्या चाहिए था फ्लोटिंग, तो एक्स का खर्चा कितना लगता फ्लोटिंग पे, एक्स का फ्लोटिंग पे आंसर आता या एक्चुअली रेट पड़ता L plus zero point two five percent. अच्छा, वाई का कितना पड़ता, वाई को चाहिए था फिक्स्ड और फिक्स्ड पे आता है 8.45%। ठीक है, इन दोनों को जोड़ लीजिए, 0.25 प्लस 0.45 प्लस 8, 8.7, ठीक है, तो इनकी आ रही है L plus 8.7%। अगर ये लोग स्वैप नहीं करते, ये मन मर्जी करते तो, ठीक है ना, मन मर्जी हम करने तो देंगे नहीं इनको। इनको हमने बोला हमारे हिसाब से काम करो और हमने इनको बोला अलग अलग रेट ले लो, और इन्होंने किया भी। एक्स ने अब की बार 7.5 पे लोन ले लिया और वाई ने लोन ले लिया L plus 0.37% पे। अगर दोनों को जोड़ते हैं तो आता है L plus यानी लाइबोर प्लस 7.87%। तो कहां 8.7 कहां 7.87, clearly there would be a saving अगर ये हम लोग के हिसाब से चले तो। तो इनकी जो ग्रॉस सेविंग है वो होने वाली है 8.7 माइनस 7.87 यानी 0.83%। इसमें जरूर ये स्वैप अरेंज करने के लिए कमीशन देना पड़ेगा, commission will be to the tune of 0.2%, तो भी इनकी नेट सेविंग 0.63% आएगी।
इस 0.63 को हम बांटेंगे इन दोनों में और 60% जाएगा इसमें से x को और 40% जाएगा y को। ये है ओवरऑल सिचुएशन, ठीक है। अगर बेनिफिट 0.63% का और उसका 60% x को जाएगा तो x को नेट नेट कितना फायदा हुआ? X को फायदा हो रहा है 0.378% का, और y को कितना फायदा हो रहा है? Y को फायदा हो रहा है 0.252% का। ये इनके बेनिफिट्स एंजॉयड है। अब यही चीज आपको एंड रिजल्ट पे एक बार में ही ले जाएगा। अगर आपको पता चल गया किसका कितना फायदा हो रहा है तो जा करके उनको समझा दो कि देखो भाई एक्स, तुमको कितने में चाहिए था लोन, तुम तो रेडी थे L plus zero point two five पे भी ना, तुम हमारे हिसाब से चलो, हम तुमको इसमें फायदा करवा देंगे। कितने का फायदा? जहां L plus zero point two five लग रहा था, हम तुम्हारा सेविंग करवा देंगे ऑफ 0.378% अगर हमारे हिसाब से चलोगे तो। So he was ready to pay L plus zero point two five, we have told him कि रुक जा, हमारे हिसाब से चल। तो ये हमारे हिसाब से चला और इसको फायदा होगा। सो इसको फायदा होने वाला है और इसका नेट जो कॉस्ट पड़ेगा, इफेक्टिव कॉस्ट, वो पड़ेगा L minus zero point one two eight percent. हम शो करेंगे वाया डायग्राम, पर मैं फिर भी कैलकुलेट करके बता रहा हूं। और वहीं पे Y है, Y 8.45 में खुशी खुशी लोन लेने वाला था, हमने इसको बोला रुको, तुम फिक्स मत लो, तुम फ्लोटिंग लो, और फिर हम घूम करके इसको बेनिफिट पास ऑन कर रहे हैं। तो इसको जहां 8.45 में ये राजी था, अब इसको बेनिफिट मिल रहा है उसमें 0.252% का। तो इसके लिए इफेक्टिव कॉस्ट कितना पड़ेगा? इसके लिए इफेक्टिव कॉस्ट पड़ रहा है 8.198% and that is going to be his effective cost. ये इसका इफेक्टिव कॉस्ट आ गया। तो दोनों के इफेक्टिव कॉस्ट आ गए, आप चाहे तो चेक कर सकते हैं यहां से। इनके वैल्यूज भी आ जाएंगे 189 टू, uh, 126। कैसे? सिंपल है, इनकी जो रिक्वायरमेंट थी 50 मिलियन की, उसको मल्टीप्लाई कर दो with their benefits enjoyed. So 0.378 into 50 million, so 50 million into 0.378% ये हो गया 189,000। और ऐसे ही अगर 50 मिलियन पे उसको बेनिफिट हो रहा है 0.252% का, ये कैलकुलेट करें तो कितना आएगा? 126,000 डॉलर्स में ऑब्वियसली। ठीक है, ये इसका ओवरऑल स्ट्रक्चर कैसे मैंने समझाया क्या है, बाद बाकी इसका डायग्राम प्रॉपरली शो करना है तो आओ वो शो कर देता हूं।
तो सिचुएशन ये है कि हमारे पास है x, हमारे पास है y। हमने x को बोला कि तुम फिक्स रेट लोन ले लो 7.5% पे, y को हमने बोला तुम L प्लस 0.37% पे ले लो, ठीक है। L को जो फायदा पहुंचेगा वो पहुंचेगा minus three seven eight, minus three seven eight, तो L को फायदा पहुंचेगा और इसको नेट कॉस्ट पड़ेगा L माइनस 0.128%, इसको नेट कॉस्ट यही पड़ेगा, ये इसका सेविंग्स है, ये हमने जबरन इसको दिलवाया है, ठीक है। और इफेक्टिव कॉस्ट Y को कितना पड़ेगा, Y को इफेक्टिव कॉस्ट पड़ेगा 8.198%। ऐसे ही कैलकुलेट करना चाहिए, ऐसे ही सोचना चाहिए, ठीक है ना। ऐसे सोचोगे तो फास्ट क्वेश्चन होगा। तो अब देखो मेरी बात, इसको इफेक्टिव कॉस्ट पड़ना चाहिए L माइनस zero point one two eight, इसको इफेक्टिव कॉस्ट पड़ना चाहिए 8.198। कैसे होगा ये? सिंपल है। सबसे पहले हम बीच में एक बैंक को इन्वॉल्व कर देते हैं। Y को एक काम करो, लाइबोर दिलवा दो। क्या दिलवा दो? लाइबोर। Y को अगर लाइबोर मिल जाएगा तो इसका टेंशन खत्म, इसको जो चुकाना है लाइबोर यानी एक फ्लोटिंग रेट, वो तो इसको मिल गई। किससे मिल गई? बैंक से मिल गई। तो जाहिर सी बात है Y डेंजर से बाहर। लेकिन Y को अपना इफेक्टिव कॉस्ट को पहुंचाना है 8.198, जबकि ये अभी तक सिर्फ 0.37 दे रहा है, तो बाकी पैसे ये देगा, भरेगा। सो इसका वैल्यू कैसे आएगा? 8.198 माइनस 0.37, 8.198 माइनस 0.37, तो he will pay 7.828% to bank B. Bank B, bank B को लाइबोर जो पे करना है इसको कहां से मिलेगा? इसको X देगा। So X will pay LIBOR to the bank, तो बैंक का भी टेंशन खत्म, इसको लाइबोर मिल रहा है। दूसरा, बैंक L को कित-, अ, X को कितना पे करेगा? तो बैंक को जब मिल रहा है eight point seven point eight two eight, इसमें से 0.2% ये रिटेन करेगा, बाकी ये दे देगा। तो बैंक विल पे 7.628%, 628% टू वुम? टू X। X का नेट कॉस्ट कैलकुलेट कर लो, आपको दिखेगा कि हाँ भाई X का net cost L minus zero point one two eight ही आ रहा है। कैसे? X पे कर रहा है 7.50%, X और पे कर रहा है लाइबोर, और X को मिल रहा है 7.682%। सब मिला करके नेट कॉस्ट लाइबोर माइनस 0.128% आ रहा है। इतना सा प्रोसेस होता है और इसी से आपका ये स्वैप का ट्रांजैक्शन हो गया कंप्लीट। कौन कितना पैसा किसको क्या देगा हमें पता चल गया।
और बेनिफिट को डॉलर्स में भी हमने कैलकुलेट कर दिया है। सो ये ओवरऑल सिनेरियो, अगर आपको इसको वापस से समझना है तो वापस थोड़ा पीछे जाकर के इस वीडियो को वापस देखना, समझ में भी आ जाएगा और हो भी जाएगा, क्योंकि ये रिवीजन है तो मैं इसको डबल ट्रिपल बार नहीं करूंगा, क्लास में इसमें बहुत टाइम हमने दिया हुआ है। परफेक्ट, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, एक बार सवाल पढ़ने का टाइम लेंगे आप लोग, एक मिनट के लिए सवाल पढ़िए प्लीज। हाँ जी, सवाल पढ़ा होगा आपने। सवाल सिमिलर है to a question that we had seen earlier. यहाँ पे हमें मनी मार्केट हेज और फॉरवर्ड हेज को कंपेयर करना है। यही सवाल है जहाँ पे आपको स्पॉट रेट भी दिया है, फॉरवर्ड रेट भी दिया है, करेक्ट। एंड यहाँ पे आपको ऑब्वियसली मनी मार्केट रेट्स दिया है जिसमें डिपॉजिट और बोरोइंग की रेट है। याद रखना यहाँ पे इंपोर्टर का सवाल है, I think जितना मुझे याद है लास्ट वाला एक्सपोर्टर का सवाल था। तो यहाँ पे हमें ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर्स की पेमेंट करनी है, नहीं वो भी इंपोर्टर का ही था, तो आसान है फिर। तो हमें ये देखना है कि भैया तीन महीने में इसकी पैसे देने हैं हमें, तो हम क्या यहाँ मनी मार्केट हेज कर सकते हैं और क्या वो बेनिफिशियल होगा in comparison to the forward hedge. Will find that out. पहला क्वेश्चन वही है। दूसरे क्वेश्चन में बोला है कि अगर हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट हेज करते हैं तो हमारा एनुअलाइज्ड परसेंटेज कॉस्ट क्या होगा। So basically they are asking you forward premium और डिस्काउंट। यहाँ पे क्लियरली एक फॉरवर्ड प्रीमियम ही आना चाहिए, ठीक है। So we will compare that and ये बड़े आराम से हो जाएगा। इसके अलावा हमें यहाँ पे, अ, प्रेजेंट रुपी आउटफ्लो बताना है वन और टू में और एडवाइस करना है इंपोर्टर को the best course of action to minimise. ठीक है, तीसरा वाला वही है कि दोनों को आपको चेक करके बताना है कि भैया कहाँ पे आपको जाना चाहिए, मनी मार्केट में जाना चाहिए कि फॉरवर्ड में। सिंपल है, एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले मनी मार्केट की ही बात करूंगा मैं। अगर हम मनी मार्केट की बात करें, मनी मार्केट हेज की बात करें, तो सबसे पहला आपका काम ये बनता है कि आप ये डिसाइड करो कि आपको कितने डॉलर्स इन्वेस्ट करने हैं आज, और ये डिपेंड करता है कि आपको कितने डॉलर्स चाहिए। तो हमें चाहिए ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर्स, और ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर्स हमें जो चाहिए वो चाहिए तीन महीने बाद, ठीक है। तो हम यूएस में इन्वेस्ट करेंगे, यूएस में इन्वेस्ट करने की रेट है सिक्स परसेंट, तो हम इसको डिवाइड करेंगे by one plus zero point zero six. अब की बार याद रखिएगा कि ये परसेंटेजेस पर एनम है, लास्ट सवाल में नहीं था, तो इसको आपको तीन महीने के हिसाब से कैलकुलेट करना पड़ेगा। सो ये आ रहा है twenty thousand dollars divided by one point zero one five आना चाहिए, वन पॉइंट जीरो वन फाइव। तो इसका रिजल्ट आ रहा है Dollars 19,704.43। इतने पैसों की हमको जरूरत है, इतने डॉलर्स की जरूरत है आज। कहां से आएंगे? बोरो करेंगे, बोरो रुपी टुडे। तो भाई आज के दिन हमारे जो डॉलर्स की रिक्वायरमेंट है 19,704.43, इसको लेने के लिए हमें स्पॉट रेट पे अपने रुपी को कन्वर्ट कराना पड़ेगा। स्पॉट रेट पे डॉलर खरीदने की रेट है 74.90, आज की रेट लेते हैं। सो ये हो गया 74.90। तो अपने को आज कितने रुपयों की दरकार है? आज हमें दरकार है one four seven five eight six one point eight one. We need this much money, चौदह लाख पचहत्तर हजार आठ सौ इकसठ पॉइंट इक्यासी, ठीक है ना, fourteen lakh seventy five thousand eight sixty one point eight one, ये इतना हमें दरकार है। जाहिर सी बात है इस पे हमको रीपे करना पड़ेगा। Repayable after 3 months would be 1475 861.81। India में अगर बोरो करोगे तो 11% की रेट से लगेगा, तो भाई ये होगा 1 plus 0.11 into three by twelve. So 0.11 into three by twelve, this will be 1475 861.81 into 1.0275. इसका वैल्यू आ रहा है fifteen lakh sixteen thousand four forty eight, four forty eight. So this is fifteen lakh sixteen thousand four forty eight. ये आ रहा है हमारा मनी मार्केट हेज में। अगर यही हम फॉरवर्ड हेज कर रहे होते तो कितना लगता हमारा? फॉरवर्ड हेज में तो हमारा हिसाब किताब क्लियर है, रेट हमें पता है, रेट है फॉरवर्ड हेज में 75.9। सो $20,000 पे हमारा 75.9 के हिसाब से लगता fifteen lakh eighteen thousand. So clearly there is a gain if we go in MMH यानी मनी मार्केट हेज। कितने का गेन है? Fifteen eighteen thousand minus fifteen sixteen four forty eight.
तो टोटल गेट, गेन है ओनली 1552 का, बहुत ज्यादा गेन नहीं है। पंद्रह सौ बावन रुपए का अपने को यहाँ पे गेन मिल रहा है, लेकिन ऑब्वियसली ये गेन मनी मार्केट हेज में है, so we will go ahead with money market hedge. ये क्वेश्चन नंबर वन का जवाब है। पहले तो show how we can do it, तो वो शो हमने करना है, थियोरेटिकली इसका जवाब देने से हो जाएगा कि कब क्या करेंगे, बोरो करेंगे क्या नहीं करेंगे, प्रोसेस बताना है। नंबर टू अभी बाकी है हमारा करना, करेंगे, लेकिन नंबर थ्री हो चुका और हमने बता दिया भैया किसके साथ जाना है, will go with money market hedge. अब आता है नंबर टू का बात, हमें फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट का हेज का एनुअलाइज्ड परसेंटेज निकालना है, तो उसके लिए फॉर्मूला होगा F minus S divide by S into hundred into twelve by three. ये तीन महीने का था, अपने को एनुअलाइज करना है तो बारह महीने, तो उस हिसाब से this would be seventy five point nine minus seventy four point nine divided by seventy four point nine into hundred by into four hundred ही कर देते हैं इफेक्टिवली, ठीक है, इंटू फोर हंड्रेड। कैसे आया ये देखो, हंड्रेड और ये फोर है तो फोर हंड्रेड कर दिया मैंने। So this is seventy five point nine minus seventy four point nine divided by seventy four point nine into four hundred. So this is five point three four percent. Five point three four percent. This is going to be our annualized percentage. Low ji answer match हो गया। Five point three four percent is our annualized cost of forward contract hedging. इससे सस्ता हमको पड़ रहा है मनी मार्केट, तो डेफिनेटली इससे कुछ कम पड़ेगा। ये हमारा आंसर, प्लीज ऑब्जर्व करें इसको। Five point three four percent hedging का रिजल्ट है एंड मनी मार्केट हेज में जाने से फिफ्टीन हंड्रेड एंड फिफ्टी टू रुपीज बचते हैं हमारे। I think ये काफी आसान सवाल था, इससे, इससे ज्यादा आसान क्या ही सवाल होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलेंगे। Next question is question number five. Question number five, एक कंपनी ऑपरेट करी है यूएसए में फर्स्ट सितंबर 2018 को। इन्होंने इनवॉइस किया है sales in dollars to an Indian company. The payment is due on first December. हम इंडियन कॉन्टेक्स्ट में बात करेंगे तो हमें इंपोर्टर का कॉन्टेक्स्ट समझना है। इंपोर्टर जो है वो एक इंडियन कंपनी है, इसको एक दिसंबर को, सितंबर में हुआ ना सेल, तो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, तीन महीने का इनको टाइमिंग है, तीन महीने में पैसे चुकाने हैं। इनवॉइस अमाउंट है thirteen thousand seven fifty. Similar question, importer हो आप और इंपोर्टर के तौर पे आपको चुकाने हैं तेरह हजार सात सौ पचास। आपको आज के दिन जो स्पॉट रेट इक्विवेलेंट है वो दिया हुआ है, वो है ten lakh eighteen thousand eight seventy five. इससे स्पॉट रेट निकल जाएगी। स्पॉट रेट जो हमारी होगी वो होगी ten eighteen eight seventy five divided by 13,750. So 10,18,875 divided by 13,750. So ये है रूपी बाई डॉलर का आज का रेट और ये है 74.10, 74.10 ये है हमारा स्पॉट रेट। क्लियर? परफेक्ट। आगे बोला है कि तीन महीने का फॉरवर्ड रेट अवेलेबल है, ये इनडायरेक्ट कोट में दिया है, नहीं चलेगा हमको, हमको डायरेक्ट कोट चाहिए। तो रूपी बाई डॉलर हमको लेकर के आना है और ये रेसिप्रोकल करने से हो जाएगा। सो दिस इज 0.0134 का रेसिप्रोकल यानी 74.63, 74.63 रूपी बाई डॉलर फॉर्मेट में आ गया, डायरेक्ट कोट में आ गया। ये हमारा फॉरवर्ड रेट अवेलेबल है। हमको बोला है हमको सिर्फ हाफ ही अपना एक्सपोजर को हेज करना है, तो 13,750 को हेज नहीं करना है, हमको इसका आधा हेज करना है। So that will be dollars 6875। आपको बोला है explain hedging transaction by forward contract, कैसे हम इसमें एंटर करें एंड कितना हमारा पे आउट होगा, और नेट गेन और लॉस भी बताना है हेजिंग का अगर स्पॉट रेट्स फर्स्ट दिसंबर को इतनी और इतनी हो जाए। चलो सबसे पहले तो हम बात करते हैं about our hedging net pay out. तो भाई बहुत सिंपल है, हेजिंग में आपका जो फॉरवर्ड रेट है वो है 74.63। So your net pay out in forward hedging, जो कि आपको पता ही चल गया कितना होगा, वो होगा 74.63 की रेट से 6875 dollars, 6875 dollars at the rate of 74.63, 74.63 into 6875, ये आ रहा है 513081.25, 513081.25। ये है आपका net pay out in case of forward hedging. अब हमें नेट गेन और लॉस भी बताना है हेजिंग का। तो सबसे पहले तो आपकी स्पॉट रेट्स जो दी हुई है ना एंड में फर्स्ट दिसंबर को, वो अगेन इनडायरेक्ट कोट में दिया, उसको भी डायरेक्ट कोट में कन्वर्ट करो। सो 0.01338 को रिवर्स करेंगे तो आता है 74.74, और 0.01352 को अगर रिवर्स करेंगे तो आता है 73.96। तो देखो बहुत सिंपल है, आपने 6875 के फॉरवर्ड का अग्रीमेंट किया 6875 डॉलर्स का। अगर आप जो डॉलर्स यहाँ पे खरीद रहे थे उसकी रेट आपने तय करी थी 74.63 और रेट चली गई 74.74 एक्चुअल में, तो आपका फायदा हो गया। आप एंटर किए थे 74.63 में, जब को आपको एग्जिट मिल रहा है 74.74 में, तो आपको फायदा हुआ 7.74 माइनस 74.63 का। सो ये फायदा होता है 0.11 इंटू 6875। सो नेट गेन आपका आ रहा है रुपीज 756.25। और यही अगर आप दूसरे रेट पे देखो 73.96, तो वहां आपका नुकसान है क्योंकि आप खरीदने का ऑलरेडी एक मन बना चुके थे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू 74.63 में। अब आज के दिन तो प्राइस काफी कम है, आज के दिन प्राइस है 73.96। अगर आप फॉर्मूला लगाना चाहते हैं तो एस टी माइनस एक्स, ठीक है, या एफ, यहाँ पे तो एक्स नहीं होगा, एफ होगा फॉरवर्ड रेट। तो इसमें से माइनस करेंगे 74.63, रिजल्ट अपने आप ही माइनस में आ जाएगा। तो ये आ रहा है 4606.25। ये लीजिए आपके लिए प्रॉफिट या लॉस जो भी है वो आ चुके हैं, रिजल्ट्स आपके सामने हैं। मुझे ये नहीं समझ में आया इसको ऊपर का राउंड ऑफ किया, इसको नीचे का क्यों किया, जो भी है राउंडिंग ऑफ का कोई खास प्रॉब्लम नहीं है, फाइनल में एक रुपए इधर उधर कोई फर्क नहीं पड़ता। पर ये अपनी सिचुएशन, पहला फॉरवर्ड हेजिंग करेंगे तो कितने रुपए का आउटफ्लो है ये रहा यहाँ। इसके अलावा अगर हमारे प्राइसेस इतने इतने हो जाएं तो सबसे पहले इनडायरेक्ट कोट्स को ना डायरेक्ट कोट्स में कन्वर्ट कीजिए, तो हो जाएंगे, तो कितना कितना आपका प्रॉफिट या लॉस होगा वो हमारे सामने है। प्लस है तो प्रॉफिट है, माइनस है तो लॉस है। रिव्यू कीजिए प्लीज। चलो डन, समझ में आया ये सवाल? अभी आपको स्तर समझ में आ रहा होगा सवाल होगा क्या है। मुझ-, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि जो हमने क्वेश्चन नंबर 2 किया था शायद वो सबसे ज्यादा टेक्निकल था अभी तक का, लेकिन उसके बाद जैसे जैसे हम नीचे आए आसान ही हुए। 6 में चलते हैं। 6 है दिसंबर 2018 का सवाल। यहाँ बोला है कि इंडियन इंपोर्टर है, एक्सपोर्टर है, सॉरी बार बार इंपोर्टर के सवाल आ रहे थे, अब एक एक्सपोर्टर आया फाइनली। इंडियन एक्सपोर्टर है, इसको डॉलर पक्का रिसीवेबल है, डॉलर रिसीव करने को है 1 लाख डॉलर्स इन 90 डेज। गुड। आपको बोल रहा है कि इसको एक पुट प्रीमियम, अच्छा पुट ऑप्शन का प्रीमियम मिल रहा है जिसका स्ट्राइक प्राइस है 71.00 और 90 डेज में ये सेटल होगा। इसका प्रीमियम इसको 1 रुपया देना पड़ेगा अगर इसको लेना है तो। इसके अलावा इसको ऐसा लगता भी है कि स्पॉट रेट आगे आने वाले टाइम पे कम हो जाएगा। आप देखो ये बहुत इंटरेस्टिंग है, इसको जो स्ट्राइक प्राइस मिल रहा है वो है 71 का, जबकि इधर में इसको लग रहा है 69.5 चला जाएगा डॉलर्स, तो डेफिनेटली इसको दिख रहा है डॉलर में गिरावट आने वाली है, तो डेफिनेटली पुट को खरीदने का सोचना चाहिए। सबसे पहले यही पूछा है कि should the exporter hedge its account receivable in the options market? I would say yes. I would say yes. काहे को? इसलिए क्योंकि अगर इसने ये हेज किया तो अगर आई कोई गिरावट होगी तो इसको इससे फायदा हो जाएगा, और अगर कल को रेट बढ़ती भी है तो इसको कोई नुकसान नहीं होगा क्योंकि ये पुट खरीदेगा। ठीक है, दूसरे क्वेश्चन में पूछ रहा है if the exporter is anticipating the rate to be 70.5 और 71.5 after 90 days, what would, how would it affect exporters decision? अच्छा ठीक है, अगर इसका रेट इसको लग रहा है 70 पॉइंट, जैसे ये 69.5 था ना, अब इसको भूल जाओ, रिवाइज कर दिया इन्होंने, ये बोल रहे हैं इसको लग रहा है प्राइस गिरेगा 70.5 चला जाएगा, तो इसको क्या ये लेना चाहिए? मैं कहूँगा अभी भी लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि इसको एक्सरसाइज प्राइस मिल रहा है 71 का, ठीक है, जबकि इसको लग रहा है कि इसका स्पॉट प्राइस जो है वो चला जाएगा 70.50। तो हमको देखना है इसको फायदा होगा क्या, देख लेते हैं भाई। इनका कॉन्ट्रैक्ट साइज है डॉलर्स वन लाख और इनको फायदा होगा 0.50 का पे आउट पर डॉलर। कैसे पता चला? आसान है, पर डॉलर का इनको 0.5 डॉलर्स का आएगा यहाँ पे, पॉइंट फाइव रुपीज पर डॉलर का इनका पे आउट। कैसे आएगा ये पे आउट? सिंपल है, 70.5 और 71 को कंपेयर कीजिए। 71 पे ये एंटर किए, नीचे चला गया, भाव चला गया 70.5, तो जाहिर सी बात है इनको एक पे ऑफ मिलेगा, और वो पे ऑफ कितना है? 1 लाख इंटू पॉइंट फाइव, fifty thousand dollars, fifty thousand dollars, ठीक है। अब बस एक ही चीज की मेरे को समस्या जो लग रही है वो ये है कि इनका पे ऑफ तो पॉइंट फाइव पैसे है पर डॉलर, लेकिन इनका जो प्रीमियम जा रहा है वो जा रहा है रुपी वन पर डॉलर। तो उस सेंस में इनको फायदा नहीं, ओवरऑल तो नुकसान हो जाएगा, लेकिन फिर भी खुद को हेज करने के लिए ये कॉन्ट्रैक्ट में जा सकते हैं अगर इनको लग रहा है दाम गिरेगा तो। बट फिर भी मैं कहूँगा 70.5 पे इनको लॉस होने वाला है इन दी हेज, क्योंकि प्रीमियम को जब आप कंसिडर करेंगे तो नेट नेट इनको लॉस है। इनको पे ऑफ मिल रहा है पॉइंट फाइव पर डॉलर, जबकि ये प्रीमियम दे रहे हैं वन रुपी पर डॉलर, तो थोड़ा ज्यादा है, थोड़ा ज्यादा है। एनीवेज, यहाँ इनको करना तो चाहिए ऑप्शन, लेकिन फिर भी इनको नुकसान होगा। 71.5 में तो जाना ही नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर ये 71.5 में जाते हैं तो इनको पे ऑफ कुछ भी नहीं मिलेगा, पहला बात, क्योंकि प्राइस बढ़ चुका है, पे ऑफ नहीं मिलेगा, उल्टा इनको प्रीमियम पे करना पड़ेगा। प्रीमियम ये कितना पे करेंगे? रुपी वन पर डॉलर, और इनको एक लाख डॉलर्स का प्रीमियम पे करना है, तो एक लाख रुपए का बेकार में प्रीमियम लग जाएगा। तो ऑब्वियसली ये भी रिकमेंडेड नहीं है। तो ऊपर वाली सिचुएशन भी वैसे रिकमेंडेड नहीं है, इसमें भी रिकमेंडेड नहीं है। नीचे वाले में तो हेजिंग करनी ही नहीं चाहिए, ऊपर वाले में हेजिंग कर सकते हो आप क्योंकि आपको दाम नीचे जाते दिख रहे हैं, लेकिन आपको फायदा नहीं होगा, नुकसान नहीं होगा, क्योंकि आपने प्रीमियम ज्यादा पे किया है जबकि आपका पे ऑफ काफी कम है। क्लियर? ये सिचुएशन, गुड क्वेश्चन, अच्छे से लिखा जा सकता है, लेकिन है बड़ा आसान, कुछ भी नहीं है इसमें, मतलब गुड इन द सेंस हमारे लिए गुड, एग्जामिनर के स्टैंडर्ड से ये गुड नहीं है, बहुत ईजी सवाल है। चलो ठीक है, ये भी आसान था, एक एक करके सब आसान होते ही जा रहे हैं। लो जी अब कुछ और आ गया, ये थोड़ा सा सवाल में मुझे लग रहा है फॉरवर्ड रेट वगैरह सब कुछ है, थोड़ा सा समय लीजिए, पढ़िए। Giving you 1 minute to read this. चलो काम पे लगो।
चलो सवाल देखें। सवाल में यहाँ पे ये बोला है कि एक्स लिमिटेड ने इंपोर्ट किया है यूएसए से 10 मिलियन डॉलर्स का, इनको 90 डेज की जरूरत है या 90 डेज में इनको पेमेंट करने की जरूरत है। यूएसए के सप्लायर ने क्लियरली बोला है कि 60 डेज का तो इंटरेस्ट फ्री क्रेडिट पीरियड आपका है, लेकिन अगर उसके बाद आपको एडिशनल 30 डेज चाहिए तो आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। 8% की रेट पे साल में 360 दिन के हिसाब से कैलकुलेशन करना है। तो एक बार कैलकुलेट कर ही लो। अगर हम इंटरेस्ट कैलकुलेट करें फॉर 30 डेज तो भाई 10 मिलियन पे 8% का इंटरेस्ट फॉर 30 डेज कितना होता है? ये होता है 0.06666 मिलियन। ठीक है, तो टोटल आउटफ्लो अगर ये 90 डेज में रिटर्न करे अपना पैसा तो इनका टोटल आउटफ्लो होगा डॉलर्स 10.0666 मिलियन। ठीक है, बोलते हैं हमारे यहाँ पे एक बैंक भी है जो हमको 30 डेज का लोन दे रहा है 10% पे, और आपको फॉरेन एक्सचेंज रेट्स भी दी हुई है इतनी इतनी इतनी। आपको बोल रहा है बताओ 60 डेज में पेमेंट करें या फिर 90 डेज में पेमेंट करें, एडवाइस करो। दोनों सॉल्व करके देख लो। सबसे पहले 90 डेज ही कैलकुलेट कर लेते हैं। अगर हम 90 डेज में पेमेंट करेंगे तो हमको ऑलरेडी पता है कि हमारा आउटफ्लो क्या होगा। 10 मिलियन तो हमको ऐसे ही चुकाना था, इसके ऊपर हमारा इंटरेस्ट आ रहा है 0.0666 मिलियन, तो हमारा टोटल आउटफ्लो है 10.0666 मिलियन। अब इतने आउटफ्लो के लिए हमको ऑब्वियसली 90 डेज बाद एक फॉरवर्ड रेट चाहिए ताकि हमें पता चल जाए कि कितना रुपया देना पड़ेगा। तो 90 डे का जो फॉरवर्ड रेट है वो है 65.5। सो टोटल आउटफ्लो यहां कितना होगा, अपने को चुकाना है 10.06666 इंटू 65.50, तो ये आ रहा है रुपीज में 659.366 मिलियन। रुपीज को भी मिलियन में ही रख रहा हूं, इजी रहेगा। 659.3666 मिलियन आ रहा है अगर हम 90 डेज में पेमेंट करते हैं तो।
अच्छा भैया, छह साठ ही दिन में पेमेंट करें तो क्या होगा? अगर 60 डेज में आप पेमेंट करते हो तो पहला आपको पेमेंट सिर्फ 10 मिलियन डॉलर्स का करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन ऑब्वियसली आपके पास पैसे नहीं होंगे, आपको बैंक से बोरो भी करना पड़ेगा फॉर 30 डेज। तो यहाँ पे बैंक बोरोइंग इन्वॉल्व होगा। तो यहाँ कैसे होगा, सबसे पहले आप 60 डेज में ये चेक करो कितना पैसा देना है। तो 60 डेज बाद आपको 1 मिलियन चुकाना है और 60 डेज का फॉरवर्ड रेट ऑलरेडी अवेलेबल है फॉर 65.10। तो हम पेमेंट कर रहे होंगे 65.10 के हिसाब से। सो ये हो जाता है रुपीज, अच्छा 10 मिलियन था क्या, 1 मिलियन की 10 million, 10 million, my bad. So 10 million into 65.10, कोई इंटरेस्ट नहीं देना इस केस में क्योंकि टाइमली पेमेंट कर रहे हैं हम। सो ये हो गया 651.0 मिलियन या 651 मिलियन लिखो। लेकिन रुक जाओ, ये इतना रुपया जो कॉस्ट आया ये 60 डेज पे आया, आपको इतने रुपए तो इनफैक्ट बोरो करने पड़ेंगे। So we will be borrowing 651 million किस रेट पे, तो हमारी बैंक ने हमको रेट दिए 10% पर एनम की, तो ये रीपेबल कितना होगा 651। मैं इंटरेस्ट के साथ ही कैलकुलेट कर रहा हूं, सो 1 प्लस, ध्यान दीजिएगा फैक्टर बना के कर रहा हूं, हमारी रेट ऑफ इंटरेस्ट है 10%, हमको सिर्फ 30 दिन के लिए शायद लोन लेना है, 360 डेज इन अ ईयर। सो इसका जो रीपेबल आने वाला है वो आएगा रुपीज 656.42 मिलियन, 656.42 मिलियन। बहुत बचत है, बहुत। ऊपर देखो, ऊपर लग रहा था हमारा 659.3666 और अब यहाँ क्या हो रहा है, अब हमारा यहाँ पे ये हो रहा है कि हमको सिर्फ 656 ही देना पड़ रहा है। सो इट्स बेटर हम डिले नहीं करें, हम 60 डेज में ही पेमेंट कर दें। हाँ हमारे पास पैसे नहीं है, हम बोरो कर लेंगे बैंक से। एंड उसके बाद आप देखो नेट कॉस्ट आपका कम हो रहा है, आपका नेट कॉस्ट कम हो रहा है दोस्तों। सो डेफिनेटली आपको फायदा है। पूछा है कि आपको किसमें क्या फायदा है? नहीं, बस अमाउंट्स है। 656 425, चलो ये ठीक है, एंड 659.36, चलो ये भी ठीक है। अमाउंट्स दोनों मैच हो गई। एडवाइस क्या रहेगी? एडवाइस ये रहेगी कि आप पेमेंट कर दो नाइन्टी, सॉरी, 60 डेज में, और 60 डेज से 90 डेज के बीच में एक बैंक बोरोइंग लो और वो इंडियन बैंक से लो।
Clear? Easy question, simple है एकदम, फॉरवर्ड हेजिंग के ही सवाल है और यही भरे पड़े हैं। लास्ट सेकंड क्वेश्चन में आ जाते हैं, क्योंकि इसके बाद हमें क्वेश्चन नंबर 1 भी देखना है, जो कि थोड़ा सा अजीब सा सवाल था, लेकिन उससे पहले क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 की खास बात यह कि ये जून 2018 में तो आया ही था, ये जून 2015 में भी सिमिलर क्वेश्चन आया था, तो ऑब्वियसली मैंने मार्क करके रखा है, आप देख सकते हैं इसको। सवाल क्या है, सवाल पढ़ देते हैं। दो कोट्स आपके सामने हैं, एक स्पॉट रेट है, एक फॉरवर्ड रेट है। क्लियरली समझ में आ रहा है कि फॉरवर्ड हेजिंग का ही सवाल होगा। आपको बोला है how many US dollars should a firm sell to get 50 lakh rupees after 2 months. तो 2 महीने बाद अगर हमें 50 लाख रुपए चाहिए तो हमें डॉलर्स को सेल करना पड़ेगा। तो डॉलर सेल करने जाएंगे तो 2 महीने बाद की रेट है 67। सो इसका जवाब आएगा 50 lakhs divided by 67, 74 626.87। लो जी मैच हो गया। भैया कैसे किया इतना फास्ट? सिंपल है ना बच्चा, अपने को यहाँ पे यूएस डॉलर्स सेल करना है, 50 लाख पाना है, तो डॉलर्स को सेल करते हैं तो बिड की रेट लगती है। 2 महीने बाद करना है तो 2 महीने बाद का फॉरवर्ड रेट लेना है, 2 महीने बाद का फॉरवर्ड और बिड की रेट लेनी है तो 67। डिवाइड क्यों किया भैया? डिवाइड इसलिए किया क्योंकि यहाँ पे एक डॉलर में ज्यादा रुपए होते हैं, तो अगर आपको डॉलर्स में आंसर चाहिए तो डिवाइड करके कम करना पड़ेगा डॉलर का रिजल्ट। चलो सेकेंड क्वेश्चन में आते हैं। How many rupees is the firm required to pay to obtain 3 lakh dollars in the spot market? अब आपको डॉलर खरीदने का है, डॉलर खरीदने के लिए स्पॉट मार्केट में 66.25 की रेट से पैसे लगेंगे, तो इसका रिजल्ट होगा 3 लाख इंटू 66.25, 198.75 लाख रुपीस। रुपीस में आंसर है 198.75 lakh rupees. Third question, assume that the firm has US $119,000 earning no interest. इसके पास पड़ा है पहले से, इनको इंडिया में रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिल रहा है 8%। Should the firm encash the US dollars now और 2 मंथ्स लेटर? अच्छा, तो सिंपल है, पहले नाउ कर लेते हैं। अगर अभी का अभी ये अपने 1,19,000 डॉलर्स को कन्वर्ट कराते हैं तो भाई डॉलर बेच करके रुपी में कन्वर्ट कराएंगे, डॉलर बेच करके रुपी में कन्वर्ट कराएंगे तो 66 रुपीस मिलेंगे, तो इंटू 66, तो इनके पास पैसे हो जाएंगे 119,000 इंटू 66, तो ये हो जाते हैं 78,54,000। अब रुक जाओ, इतने के बाद में क्या, इतने के बाद में हमको इसको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। Invest for 2 months. India में इन्वेस्टमेंट की रेट बोल रहे हैं 8% है, तो यहाँ पे इंटरेस्ट आएगा seventy eight fifty four thousand into eight percent into two by twelve, ये आ रहा है one lakh four thousand seven twenty. तो हमको लास्ट में कितने रुपए मिले? Seventy nine lakh fifty eight thousand seven twenty, seventy nine lakh fifty eight thousand seven twenty ये हमको मिलेंगे अगर हम आज का आज ये डिसीजन लेते हैं तो। पर भैया अगर हम आज पैसे नहीं मंगाए और दो महीने बाद मंगाए तो, तो उस केस में hundred and nineteen thousand dollars आएंगे और दो महीने बाद की जो फॉरवर्ड रेट अवेलेबल है बिड की वो देख लो, वो है सिक्सटी सेवन की रेट, तो आपको सिक्सटी सेवन की रेट से पैसे मिलेंगे। तो यह है सेवेंटी नाइन सेवेंटी थ्री। जवाब क्या होगा भैया? जवाब यही होगा कि आराम से पैसे लो, अभी आपको हड़बड़ मचा के फायदा नहीं है, दो महीने बाद पैसे लो, ज्यादा पैसे मिल रहे हैं दो महीने बाद। So two months later is a better option. ज्यादा पैसा मिल रहा है, डिफरेंस आप निकाल करके दिखा सकते हो। तकरीबन चौदह हजार दो सौ अस्सी आना चाहिए, देख लेना, चौदह नहीं, हाँ चौदह हजार, ठीक है, क्लियर। यह रिजल्ट अपना। आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन में। लास्ट क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बड़ा सारा क्वेश्चन भी है, अच्छे से समझना है तो टाइम भी लगेगा, ये भी याद रखना। क्वेश्चन नंबर वन, अब ऑब्वियसली क्वेश्चन नंबर वन जैसा सवाल है, इस तरह के सवाल क्या दिखे अपने को पहले कभी? भैया चार टर्म के क्वेश्चंस देखे हमने, हमने सात सवाल इसके अलावा भी देखे, इस तरह का सवाल हमने नहीं देखा जो हम देखने जा रहे हैं। तो नंबर वन, ये ऑब्वियसली एक एक्सेप्शनल क्वेश्चन है, मैं कहना तो नहीं चाहता पर फिर भी कह देता हूं कि ये सबसे बड़ा झूठ है जो आपको परोसा जाता है हमेशा, आपके, आपके दोस्त परोसते हैं, आपके टीचर्स परोसते हैं आपको ये झूठ कि, अ, अगर एक सवाल आपने नहीं भी बनाया घर पे तो आपसे एग्जाम में बन जाएगा, अगर आपसे कोई भी ऐसी बात बोल रहा है तो, कि कोई बात नहीं प्रैक्टिस नहीं किया तो भी बन जाएगा, या फिर मैं नया कोई सवाल दिखा तो बन जाएगा। मैं हकीकत बता देता हूं। नंबर वन, अगर आप अंडर प्रैक्टिस्ड हो आपके हाथ रुकेंगे, सवाल नहीं बनेंगे। नंबर टू, अगर आपने धमाकेदार प्रैक्टिस करी और उसके बावजूद कोई नया टाइप का सवाल आपको एग्जाम में दिख गया, कोई अलग ही अतरंगी सवाल आपको दिख रहा है जो ना आपने कभी इंस्टीट्यूट मैट में देखा, ना आपने स्टडी मैट में देखा आप जिसे पढ़ रहे हो, ना ही आपने कोई आरटीपी पीटीपी किसी में भी नहीं देखा, क्या करें फिर?
इन दैट केस वो सवाल के बनने की संभावनाएं कम हो जाती हैं। मैं ये कभी नहीं कहता कि उसको बनाना नहीं है, बनाएंगे, लेकिन उसको पहले अटेम्प्ट नहीं करना चाहिए। आज जैसे हमने अप्रोच किया, मुझे पता था क्वेश्चन नंबर वन एक डिफिकल्ट क्वेश्चन है, मैंने इसको लास्ट के लिए बचा के रखा। मैं इसको पहले करा देता, अब इस सब लोग अभी तक बाय बाय हो जाता, कोई नहीं रुकता। बट I thought कि नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम इसको लास्ट में देखें, इसलिए मैंने बचा के रखा। एक बार सवाल आपको पढ़ने के लिए इसमें मैं दो से तीन मिनट आपको दूंगा, आराम से आप एक बार सवाल पढ़ लीजिए। आपको सारे रेट्स वेट्स का अंदाजा होना चाहिए, कौन सी चीज कहाँ लिखी हुई है, याद नहीं होनी चाहिए पर कहाँ लिखी हुई है, ताकि जब हम इसकी बात कर रहे हो तो आप फटाफट उन रेट्स को चेक कर सकें। चलिए अगले दो से तीन मिनट आपके, पढ़िए क्वेश्चन नंबर वन। दो मिनट दिए आपको, चलो अब पढ़ते हैं इसको, सवाल देखते हैं क्या है। सवाल में बोला है कि फर्स्ट अगस्त 2019 को एक बैंक ने एक फॉरवर्ड परचेज कॉन्ट्रैक्ट किया with an export customer, amount $25,000। First November को ये ड्यू था और इस पे रेट थी 72.6 की। है क्या सिचुएशन समझिए। एक एक्सपोर्ट कस्टमर है, इसका मतलब डेफिनेटली उसके पास डॉलर्स आने वाले हैं, तो डॉलर रिसीवेबल है उसके लिए। वो डॉलर बैंक को बेचेगा, वो बेचेगा बैंक को और बैंक उससे खरीदेगा। तो बैंक ने बेसिकली कस्टमर से डॉलर्स खरीदने का एक अग्रीमेंट किया था 72.6 में। याद रखिए कोई भी बैंक ना कभी भी किसी भी एक, अ, क्लाइंट से डायरेक्ट ऐसे ही नहीं कर सकता contract and keep its, uh, position open. उनको अपनी पोजीशन को कवर करना पड़ेगा एंड इसी रीजन से यहाँ पे बैंक ने इमीडिएटली अपनी पोजीशन को कवर किया है in the inter bank market at the rate of 72.65। Bank की तो बल्ले बल्ले है, 72.60 पे इनको खरीदना है डॉलर्स और बेचना है कितना 72.65 पे। पूरे प्रोसेस में पच्चीस हजार डॉलर्स इन्वॉल्व है। तो बैंक के लिए यहाँ पे फायदा है इस पूरी डील में बारह सौ पचास रुपए का, 1250 का, बहुत कम फायदा है वैसे, बट ठीक है जो भी है फायदा इन्वॉल्व है बैंक को यहाँ पे। लेकिन समस्या ये हो गई, प्रॉब्लम ये हो गई कि कस्टमर फर्स्ट नवंबर को आया ही नहीं, साइलेंट रहा, so he has not come to the bank. कोई बात नहीं, बैंक के पास में जब ये सिचुएशन हो गई कि आज कस्टमर आया ही नहीं एक तारीख को, तो अब बैंक समस्या में सबसे पहले फंसी ये है कि चलो कस्टमर नहीं आया कोई बात नहीं, उसके साथ जो अग्रीमेंट हुआ था उसका बाद में हिसाब हो जाएगा। लेकिन जो अग्रीमेंट हमने कर रखा है in the inter bank market, उसको तो हमको कैंसिल करना पड़ेगा, उसको तो हमको सेटल करना पड़ेगा, और सेटल करके हमें फिर वापस एक नया अग्रीमेंट भी करना पड़ेगा, क्योंकि अभी भी हमारी पोजीशन ओपन है। पोजीशन ओपन क्यों है? क्योंकि ये कस्टमर एक तारीख को नहीं आया, पर हो सकता है ग्रेस पीरियड में आ जाए। यहाँ पे ग्रेस पीरियड कितने दिन का दिया रहेगा वो हम पढ़ लेंगे, लेकिन ग्रेस पीरियड में तो वो आ सकता है ना। सो फर्स्ट नवंबर नहीं आया कोई बात नहीं, कभी तो आएगा। सो जब भी आएगा तब तक के लिए हमें अभी भी उसकी पोजीशन को ओपन रखना है। और उसकी पोजीशन को ओपन रखने का मतलब क्या हो गया? उसकी पोजीशन को ओपन रखने का मतलब ये हो गया कि हमको अपनी वापस से एक कवर भी बनानी पड़ेगी। तो फर्स्ट नवंबर बैंक के लिए काफी ज्यादा बड़ा डे है। इस दिन बैंक को अपनी एग्जिस्टिंग पोजीशन को भी ठीक करना पड़ेगा, इसके अलावा अपनी नई पोजीशन को भी एक बनाना पड़ेगा। तो ये फर्स्ट नवंबर को काफी कुछ बैंक के लिए हो रहा है, हम यहाँ पे कुछ कैलकुलेशंस करेंगे। इसके अलावा अगर हम देखते हैं सिक्सटीन्थ ऑफ नवंबर को, तो सिक्सटीन्थ ऑफ नवंबर को बैंक ने फाइनली उसका कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दिया। पंद्रह दिन बीत गए थे, तो पंद्रह दिन बाद में कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया। एंड कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होने के बाद में कॉन्ट्रैक्ट जो भी था वो एक्सपायर हो गया। चलो ठीक है, आगे बोला है कि एक्सरसाइज रेट्स या एक्सचेंज रेट्स आपको दी हुई है, जो कि फर्स्ट नवंबर की और सिक्सटीन्थ ऑफ नवंबर की दी हुई है। इसमें इंटर बैंक की रेट्स है, मर्चेंट बैंक, मर्चेंट की रेट्स है और हमारी वन मंथ की फॉरवर्ड रेट भी है। ये one month forward rate obviously हमारे काम आएगी जब हम अपने इंटर बैंक मार्केट में अपने कवर को बढ़ाएँगे, रोल ओवर करेंगे। कैसे होगा, will get to know that.
इसके अलावा मर्चेंट रेट्स जो दी हुई है, ये मर्चेंट रेट्स इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब आप कस्टमर से डील करते हो तो उस समय इंटरबैंक रेट नहीं बताते उनको, उनको आप मर्चेंट रेट्स बताते हो। तो हमेशा जब भी डीलिंग होगी मर्चेंट रेट्स का ख्याल रखिएगा when you are dealing with the customers. बोला एक इंटरेस्ट आउटले भी है जो कि 12% का बनेगा, अब वो किस अमाउंट पे बनेगा I will let you know that. और बोला है आपको पोजीशन बताना है बैंक का और कस्टमर का ऑन वेरियस डेट्स, और आपको अगर कोई स्वैप गेन और लॉस हुआ है बैंक को तो वो बताना है आपको। अब ये स्वैप गेन और लॉस जो होता है ये क्या होता है मैं समझा दूंगा। इसके अलावा मार्जिन इग्नोर करना है और चार्जेस कस्टमर को कितने देने होंगे कैंसिलेशन के लिए वो बताना है। एक एक करके बात करते हैं। आइए इसका सोल्यूशन अच्छे से बनाना है तो एक एक करके डिस्कशन शुरू करते हैं। सबसे पहले I will decide what is going to be the fate of bank with respect to the interbank market. पहले बैंक और इंटरबैंक मार्केट के बीच के ट्रांजैक्शन की बात करते हैं, कस्टमर से लास्ट में देख लेंगे कैसे डील करेंगे। आइए बैंक कैसे डील करता है समझते हैं। सबसे पहले यहाँ पे एक बैंक बना देता हूं मैं और यहाँ पे मैं इंटरबैंक बना देता हूं, इंटरबैंक मार्केट। ठीक है, चलो मेरे साथ साथ प्लीज बनाओ। ये है बैंक और ये है इंटरबैंक मार्केट। ठीक है, सबसे पहला हमारा अगस्त में शायद ट्रांजैक्शन शुरू हुआ है। फर्स्ट अगस्त को हमारा ट्रांजैक्शन शुरू हुआ है। Let me see the date. हाँ, फर्स्ट अगस्त है। फर्स्ट अगस्त को हमारा ट्रांजैक्शन शुरू हुआ और बैंक ने इंटरबैंक मार्केट के साथ में एक कॉन्ट्रैक्ट किया है। क्या कॉन्ट्रैक्ट है समझते हैं। याद रखिए ये एक एक्सपोर्ट कस्टमर था, तो इस एक्सपोर्ट कस्टमर को डॉलर्स मिलने वाले थे। ये एक्सपोर्ट कस्टमर को हमने डॉलर्स खरीदने का वादा किया कि हम खरीदेंगे तुमसे। जाहिर सी बात है इसको खरीद करके हम इसको वापस बेचने वाले थे इंटरबैंक मार्केट में। इंटरबैंक मार्केट में हम ये कवर पोजीशन बना चुके थे फर्स्ट अगस्त को ही। तो यही चीज का यहां बात लिखना है कि हम ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स बेचने के लिए रेडी थे इनको इंटरबैंक मार्केट में आफ्टर थ्री मंथ्स, और इसके बदले हमको तीन महीने का एक फॉरवर्ड रेट इन्होंने दे भी दिया था विच वाज 72.65। ये हमारे साथ हो चुका था ऑलरेडी करार। फर्स्ट नवंबर आया जिस दिन सब गड़बड़ हो गया। फर्स्ट नवंबर को अब गड़बड़ क्या हो गई, सबसे पहले कस्टमर आया नहीं। कस्टमर आया नहीं तो इस ट्रांजैक्शन को आपको रिवर्स करना पड़ेगा। इसको रिवर्स करने के लिए अगेन हम दो काम करेंगे, कुछ देंगे और कुछ लेंगे।
तो हम यहाँ पे फर्स्ट नवंबर को सबसे पहले, क्योंकि हमें ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स देने हैं खुद को, हमको इंटरबैंक मार्केट में किसी पार्टिसिपेंट को देने हैं, तो वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स आएंगे कहां से? तो इसके लिए हमें twenty five thousand dollars immediately spot market में खरीदने पड़ेंगे ताकि हम इनको सप्लाई कर पाए इंटरबैंक में जो भी पार्टिसिपेंट है हमारा उनको। तो यहां पे we will be buying twenty five thousand dollars and इसको अब की बार खरीदने के टाइम पे हम स्पॉट रेट पे ये ट्रांजैक्शन करेंगे इंटरबैंक मार्केट में, और ये ट्रांजैक्शन की जो हमारी रेट होगी वो कितनी होगी देख लेते हैं। तो भाई हमारे को टीटी की रेट देखनी है, इंटरबैंक मार्केट की टीटी की रेट देखनी है, फर्स्ट नवंबर को देखनी है, और हमें डॉलर्स खरीदने हैं, हमें डॉलर्स खरीदने हैं तो खरीदने की रेट लगेगी 72.76, खरीदने की रेट लगेगी 72.76। याद रखिए हमें डॉलर खरीदने हैं तो रेट लग रही है 72.76। क्लियर? या नोटिस कीजिएगा इधर ही बैंक को नुकसान हो चुका है। आप नोटिस कीजिए यहां पे बैंक को नुकसान हो चुका है। कैसे? बैंक जहां पे एक सेल का कॉन्ट्रैक्ट कर रखा था 72.65 में, सो बैंक का ये था कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स ये इंटरबैंक मार्केट में सप्लाई करने वाला था और उसके बदले इसको मिलने वाला था 72.65 करके। उल्टा इसको कैंसिल करने के चक्कर में इनको डॉलर्स खरीदने पड़ गए 72.76 में और वही पच्चीस हजार डॉलर्स इनको मिले हैं जो इनको सप्लाई करने। नेट नेट अगर आप यहीं तक की सिचुएशन देखें तो बैंक को एक आउटफ्लो हो रहा है यहाँ पे। ये आउटफ्लो कितना है? इनको 72.65 में बेचने को मिल रहा है, खरीद रहे हैं ये 72.76 में। बात ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स की है, बात ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स की है, तो भाई कितने रुपए का इनको नुकसान हो रहा है? 72.65 माइनस 72.76 इंटू ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स, तो इनको सत्ताईस सौ पचास रुपए का यहाँ पे एक आउटफ्लो मिल रहा है, हो रहा है इनके लिए, ताकि इनका एग्जिस्टिंग ट्रांजैक्शन पहले तो कैंसिल आउट हो। ठीक है, इसके बाद कहानी यहां खत्म नहीं होती। ये तो आउटफ्लो इनको हुआ ही है, इसके बाद इनको फर्स्ट नवंबर को एक और ट्रांजैक्शन करना पड़ रहा है जहां पे ये री एंटर कर रहे हैं, री एंटर या रिकवर पोजीशन बना रहे हैं। पहले भी कवर पोजीशन बनाया, वापस कवर बना रहे हैं खुद के लिए, क्योंकि अभी भी कॉन्ट्रैक्ट इनका खत्म नहीं हुआ है कस्टमर के साथ में। कस्टमर आया नहीं अलग बात है, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट थोड़ा ना खत्म हुआ। तो अब इनको प्रोविजनली एक महीने का तो कम से कम फॉरवर्ड लेना ही पड़ेगा। तो एक महीने के फॉरवर्ड में वापस वही कानून है, इनको पच्चीस हजार डॉलर्स का सेल करने का कॉन्ट्रैक्ट करना विद इंटरबैंक मार्केट, और इसके लिए एक महीने का फॉरवर्ड रेट इनको मिल रहा है। क्या भाव पे इनको एक महीने का फॉरवर्ड रेट मिल रहा है? On first November one month forward rate to sell is 72.95। 72.95 में इनका यहां रुपी बाई डॉलर का ट्रांजैक्शन हुआ है। यह है ओवरऑल सिचुएशन, प्लीज समझिएगा। ओवरऑल सिचुएशन यहां पे ठीक समझिएगा। क्या क्या हुआ वापस समझा रहा हूं। बैंक है, इंटर बैंक है। बैंक ने फर्स्ट अगस्त को ही एक ट्रांजैक्शन कर लिया था जिसमें $25,000 bank were ready to sell to the interbank market और इसके बदले इनको 72.65 रुपीस मिलते पर डॉलर। फर्स्ट नवंबर को ये ट्रांजैक्शन हो नहीं पाया, इनके पास डॉलर्स थे ही नहीं, तो ऑब्वियसली इनको डॉलर्स जुगाड़ने पड़े और इन्होंने स्पॉट मार्केट से डॉलर्स खरीदे $25,000। उस समय की जो भी स्पॉट रेट थी खरीदने की रेट लगानी है, यानी कि आस्क रेट लगानी है 72.76। डेफिनेटली आपका पुराना ट्रांजैक्शन तो कैंसिल हो गया, लेकिन अभी भी कस्टमर का आना बाकी है, तो ऐसे में हम एक महीने और अपनी पोजीशन को कवर करेंगे और एक महीने पोजीशन को और कवर करने के लिए एक फ्रेश कॉन्ट्रैक्ट में एंट्री लेंगे और वो फ्रेश कॉन्ट्रैक्ट होगा again to sell $25,000 to the interbank market and इसके बदले हमको एक महीने की फॉरवर्ड रेट मिल रही है 72.95। अगेन ये सेल की रेट है तो ये हमने बिड रेट ली है, आस्क नहीं ली है। अब इधर तक की सिचुएशन अगर आप समझें तो पूरे बैंक को अभी तक पूरे ट्रांजैक्शन में जो भी प्रॉफिट या लॉस हुआ होगा वो अब इनके लिए स्वैप प्रॉफिट या स्वैप लॉस होगा। तो यहां हम ट्राई कर रहे हैं कि इनका स्वैप गेन कैलकुलेट करें। तो यहां इनको गेन हो रहा है। कैसे गेन हो रहा है मैं समझाता हूं। अगर आप बैंक की ओवरऑल पोजीशन देखें तो बैंक की ओवरऑल पोजीशन ये है कि जहां ये 72.65 में एक डॉलर के बदले रुपए पाने वाले थे, इनिशियल कॉन्ट्रैक्ट इनका यही था। हाँ, उस कॉन्ट्रैक्ट में समस्याएं आई, थोड़ी प्रॉब्लम हुई, लेकिन अब जो नया कॉन्ट्रैक्ट बना है वो इनके लिए काफी लुक्रेटिव है। नया कॉन्ट्रैक्ट इनको 72.95 का मिला है। कहां 72.65 मिल रहे थे एक डॉलर के, अब इनको मिल रहे हैं 72.95 पर डॉलर। पर डॉलर पे ही 30 पैसे की इनको बचत हो रही है, या फिर मैं कह सकता हूं एक्स्ट्रा कमाई का कॉन्ट्रैक्ट हो गया इनका। तो इनको डेफिनेटली इस पूरे ट्रांजैक्शन में फायदा होने वाला है। हाँ, मैं ये जानता हूं कि इस फायदे में इन्होंने एक आउटफ्लो चुकाया है तो उसको नेट कर लेंगे। इन्होंने 2750 रुपए चुकाए हैं तो उसको नेट कर लेंगे टू फाइंड आउट कि बैंक का net net finally swap gain क्या आने वाला है। तो पहले तो इनका गेन देख लेते हैं। तो देखो इनका गेन बहुत सिंपल है, इनको 72.95 में एंट्री री एंट्री मिल चुकी है, जबकि इनका पुराना ट्रांजैक्शन तो 72.65 का था। सो क्लियरली इनको $25,000 पे ज्यादा अच्छी सेलिंग रेट मिल रही है, सो इनको फायदा होगा इससे।
7500 रुपीस का इनको फायदा है, ठीक है, ये ग्रॉस है। इसी को नेट करना होगा तो क्या होगा, नेट स्वैप गेन। तो बहुत सिंपल है, इनको 7500 का फायदा जरूर हुआ है, लेकिन इन्होंने ऊपर में 2750 रुपए चुकाए भी थे, तो इनका नेट गेन होगा 4750। The net gain available to the bank is 4750। यह आ गया अपना नेट स्वैप गेन, यानी बैंक को जो 1 नवंबर को जो भी मशक्कतें करनी पड़ी, 1 नवंबर को बैंक को ट्रांजैक्शन को री साइज करने के लिए, री डिजाइन करने के लिए कितने रुपए देने पड़े वर्सेस कितने रुपए इनको मिले। तो भाई इनको मिले 7500 रुपीस। कैसे? क्योंकि इफेक्टिवली सेलिंग प्राइस रिवाइज हो गया, तो इनका तो फायदा हो गया, बल्ले बल्ले हो गया। 7500 रुपीस इनको मिल रहे हैं और उसके लिए ऑब्वियसली इनको 2750 रुपए चुकाने पड़ गए, तो 2750 चुकाया, नेट नेट में अभी भी 4750 इनका तो फायदा है। अब ये तो हो गया अपना बैंक का सिचुएशन। बैंक के बाद में आप समझते हैं कस्टमर का सिचुएशन। तो भाई कस्टमर जब अपने पास आएगा तो कस्टमर से अलग लहजे में बात होगी। कस्टमर को हम कैंसिलेशन का हिसाब बता रहे हैं, तो देखो इसको हम दो तरह के चार्जेस लगाएंगे। एक तो हम चार्ज लगाएंगे पहला ये कि हम आपके भरोसे बैठे रह गए। बैंक वाला कस्टमर को बोल रहा है कि भाई आप हमको देने वाले थे पच्चीस हजार डॉलर्स, क्या भाव पे? एट द रेट ऑफ 72.60, 72.60 आप मुझे देने वाले थे, आप तो नहीं दे रहे हो, आप तो कैंसिल कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर रहे हो, तो मुझे तो डॉलर्स अभी चाहिए, और मुझे ये डॉलर्स कहां से मिलेंगे? मुझे बाजार से खरीदने पड़ेंगे। तो हम उनको एज इट इज कस्टमर सामने खड़ा, और मैं जानबूझ करके ना इसका थोड़ा सा रूपांतरण कर रहा हूं, एक एक पिक्चर बना रहा हूं आपके सामने ताकि आप इसे फील करो। कस्टमर आपके सामने खड़ा है, हम उसके सामने बोलेंगे कि क्या यार आपके भरोसे रह गए, आप तो 72.6 में हमको पच्चीस हजार डॉलर्स देने वाले थे, वो तो नहीं मिल रहे हमें, तो, तो हमको अभी बाजार से खरीदना पड़ेगा। तो उनको हम दिखाएंगे कि बाजार में अभी हम अगर डॉलर खरीदे तो हमको कितने रुपए पड़ेंगे। तो अब जब उनको दिखाएंगे तो कैसे दिखाएंगे पता है? उनको 16 नवंबर को कैंसिल कर रहे हैं उनका कॉन्ट्रैक्ट, तो ऑब्वियसली हम उनको दिखाएंगे कि मर्चेंट की रेट में क्या चल रहा है। हम उनको क्यों दिखाएं इंटरबैंक में क्या चल रहा है? We wouldn't show them interbank. हालांकि हम खरीदेंगे इंटरबैंक से, लेकिन फिर भी उनको क्या दिखाएंगे कि मर्चेंट रेट क्या चल रही है। और मर्चेंट रेट में अगर डॉलर खरीदने जाओ तो पड़ रहा है 72.78। तो पहला हम इनको चार्ज यही लगाएंगे कि आपकी वजह से हमें डॉलर्स महंगे खरीदने पड़ रहे हैं। We are required to pay 72.68 right now, जबकि आपसे मेरी बात हुई हुई थी 72.60। 68 था कि 78 था, एक बार चेक कर लो, 78 था, सॉरी माय बैड।
हमें देना पड़ रहा है 72.78, जबकि आपसे बात हुई थी 72.60 की। इस एक्स्ट्रा पैसे का बियर आपको ही करना पड़ेगा चार्ज। सो ये पेनल्टी नंबर वन है। ये हो गए 4500 रुपीज, ये हम अपने कस्टमर से चार्ज करेंगे। कहानी यहां खत्म नहीं होती। दूसरा हम इनको बोलेंगे कि क्योंकि आप फर्स्ट नवंबर को आए नहीं, ये तो देखो सिक्सटींथ नवंबर का सिचुएशन था, अब हम इनको फर्स्ट नवंबर भी याद दिलाएंगे क्या फर्स्ट नवंबर को आए नहीं, आपके नहीं आने की वजह से मुझे मेरा जो कवर पोजीशन था वो मुझे काटना पड़ा, और कवर पोजीशन काटते वक्त मुझे सत्ताईस सौ पचास रुपए का आउटफ्लो हो गया। हम ये आउटफ्लो के पैसे तो आपसे नहीं लेंगे क्योंकि हम आपसे ऑलरेडी पेनल्टी वसूल चुके हैं, तो हम पेनल्टी ले चुके हैं फोर्टी फाइव हंड्रेड का, तो आउटफ्लो का पैसा तो नहीं लेंगे, पर इस आउटफ्लो पे जो हमको पैसे चुकाने पड़ गए आपके चक्कर में, इस पे पंद्रह दिन का ब्याज आपको देना पड़ेगा। आप पंद्रह दिन लेट आए हो तो ये जो सत्ताईस सौ पचास में हमारे आउटफ्लो लगे हैं इसके लिए इंटरेस्ट भी आपको देना पड़ेगा। तो दूसरा होगा टू सेवन फाइव जीरो का आउटफ्लो, जिसपे ट्वेल्व परसेंट करके इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा, क्योंकि ये पंद्रह दिन लेट से आए हैं हमारे पास में, तो हम इनको पंद्रह दिन का इंटरेस्ट लगाएंगे इस पे। Two seven five zero into twelve percent into fifteen by three sixty five, ये आ रहा है रुपीज थर्टीन पॉइंट फाइव सिक्स। तो कस्टमर से टोटल कितना चार्ज करेंगे, four five one three point five six, ये टोटल कस्टमर से हम चार्ज कर रहे होंगे। इसके दो कंपोनेंट से याद रखिएगा। पहले कंपोनेंट में तो हम इनको यही बोलेंगे कि आपसे हमारी बात हुई थी सेवेंटी टू पॉइंट सिक्स जीरो में, आज देखो क्या रेट चल रहा है सेवेंटी टू पॉइंट सेवन एट, तो हमको तो बाजार से खरीदना पड़ेगा, ऑल्दो हम खरीदेंगे सेवेंटी टू पॉइंट सेवन वन में, ठीक है, कहाँ है सेवेंटी टू पॉइंट सेवन वन, ये रहा, हम खरीदेंगे बाजार में सेवेंटी टू पॉइंट सेवन वन में जो इंटरबैंक की रेट है, लेकिन कस्टमर को क्या दिखाएंगे, मर्चेंट रेट। तो सेवेंटी टू पॉइंट सेवन एट में उनको बताएंगे कि हमको तो खरीदना पड़ रहा है, और जाहिर सी बात है आपको उसका डिफरेंशियल देना पड़ेगा। सो सेवेंटी टू पॉइंट सेवन एट माइनस सेवेंटी टू पॉइंट सिक्स, ये बैंक दिखा रहा है कि मेरा नुकसान हुआ है, हुआ तो नहीं होगा, कुछ और ही होगा नुकसान, लेकिन हाँ यहां पे पच्चीस हजार डॉलर्स पे पैंतालीस सौ रुपए की पेनल्टी लगा देंगे। इसके अलावा हम इनको बोलेंगे कि आपके चक्कर में हमारा फर्स्ट नवंबर को सत्ताईस सौ पचास डॉलर्स का एक आउटफ्लो हुआ था, अब वो सत्ताईस सौ पचास डॉलर्स के आउटफ्लो पे हम उसकी वसूली तो कर चुके हैं पैंतालीस सौ रुपए में, लेकिन ये सत्ताईस सौ पचास रुपए जो हमको हुए हैं आउटफ्लो, इसका इंटरेस्ट कौन देगा, आप दोगे। तो ट्वेल्व परसेंट की रेट पे पंद्रह दिन का इंटरेस्ट कैलकुलेट करके इस पे चार्ज कर दिया गया। I know it's a nominal amount, लेकिन फिर भी चार्ज तो किया जाएगा। एंड वो चार्ज करके फाइनल रिजल्ट आया forty five one three point five six, यानी कस्टमर का ये कॉन्ट्रैक्ट करना और बाद में इस कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करवाने का ये चार्ज है four five one three point nine six five six. ठीक है, इस पूरे चक्कर में बैंक को क्या फायदा और नुकसान हुआ था वो भी मैंने एक्सप्लेन किया था।
एक अगस्त को किए हुए कॉन्ट्रैक्ट को एक्सपायर करना था फर्स्ट नवंबर को, तो फर्स्ट नवंबर को उसको एक्सपायर करने जब हम गए तो हमको सत्ताईस सौ पचास रुपए देने पड़ गए। कैसे? क्योंकि हमने सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट किया था 72.65 पे, बाइंग कॉन्ट्रैक्ट कर लिया 72.76 पे, पॉइंट वन वन पर डॉलर नुकसान था, तो हमको सत्ताईस सौ पचास, two seven five zero dollars देने पड़ गए, sorry two seven five zero rupees देने पड़ गए for the first of November. इसी आउटफ्लो पे बाद में हमने इंटरेस्ट चार्ज किया कस्टमर से। इसके बाद यहां कहानी रुकी नहीं, हमको एक नया कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ गया और नए कॉन्ट्रैक्ट में अब की बार जो हमारा कॉन्ट्रैक्ट ट्रांजैक्ट हुआ वो 72.95 पे हुआ, ये सेल कॉन्ट्रैक्ट था। अब आप अपनी ओवरऑल पोजीशन देखो, कस्टमर के नहीं आने की वजह से आपका तो बल्ले बल्ले हो गए। कहां 72.65 में आपने कॉन्ट्रैक्ट किया था, अब आपको 72.95 मिल रहा है, आपके फायदा हुआ इससे, आपको 30 पैसे, 30 पैसे पर डॉलर का फायदा है। टोटल फायदा 7500 रुपीस का। हाँ मैं मानता हूं इसके चक्कर में 2750 रुपए हमें देने पड़ गए। सो वो चीज हम लोग यहाँ पे नेट करेंगे तो भी बैंक का ओवरऑल जो स्वैप प्रॉफिट है वो है 4750 रुपीस का। इसमें बस एक लास्ट में ध्यान रखना है कि एक ट्रांजैक्शन बैंक का भी बाकी है और वो ट्रांजैक्शन बैंक का ये करना होगा उसको कि क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट इनका खुला पड़ा है, दिस कॉन्ट्रैक्ट इज ओपन, तो इनको इनका रिवर्स कॉन्ट्रैक्ट करना होगा। तो इनको इस कॉन्ट्रैक्ट को बंद करने के लिए आ, या तो सिक्सटीन्थ ऑफ नवंबर को ही या फिर मैं कॉन्ट्रैक्ट जब एक्सपायर हो रहा है उस दिन भी कर सकते हैं, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना होगा। मोस्ट लाइकली सिक्सटीन्थ को ही कैंसिल कर लेंगे क्योंकि रेट है हमारे पास सिक्सटीन्थ की। तो सिक्सटीन्थ को we will buy twenty five thousand dollars और इसके लिए हम जो पैसे चुकाएंगे वो रहेंगे 75.71 की रेट, सॉरी 72.71 की रेट, 72.71 पे we will be buying twenty five thousand dollars from the interbank market to cancel this contract और ये कैंसिलेशन होते ही हमारा पूरा तरह से ट्रांजैक्शन कंप्लीट। हाँ, इसके वजह से कुछ बैंक को फाइनली नुकसान जरूर होगा, पर वो नुकसान जो है वो स्वैप प्रॉफिट या गेन नहीं होता है। स्वैप प्रॉफिट या गेन सिर्फ वहीं तक सीमित है जहां तक आपने कॉन्ट्रैक्ट को रीन्यू किया, रीडिजाइन किया। तो 1 नवंबर को जो जो आपने किया वही स्वैप गेन या लॉस होगा, उसके बाद जो भी हो रहा है वो स्वैप गेन या लॉस का पार्ट नहीं होगा। ये सिक्सटीन्थ ऑफ नवंबर को हो रहा है। ये जो दूसरा ट्रांजैक्शन है इसमें ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स हम खरीद रहे हैं फ्रॉम द मार्केट। इस दिन की जो भी रेट है 72.71 इंटरबैंक मार्केट की स्पॉट रेट, इस पे हमने डॉलर्स खरीदे हैं। और इसी के साथ ये पूरा कॉन्ट्रैक्ट बंद हो जाता है। यहां पे कॉन्ट्रैक्ट में कौन कितना क्या कमाया, कितने कस्टमर पे चार्जेस लगाए गए, वो सब कैलकुलेशन है और यही इस सवाल को इतना यूनिक बनाता है।
तो ये सवाल मैंने पहले भी मार्क करवा दिया था that this is not less than an exceptional question. इसको अच्छे से आप देख रहे होंगे एंड यस, बाद बाकी क्वेश्चंस को भी आप देख रहे होंगे कि वो कितने इजी और कितने स्टैंडर्ड सवाल के एकदम सिंपल सवाल आ रहे थे। तो मैं यही गुजारिश करूंगा कि फॉरेक्स के आज के इस पूरे रिवीजन में आपके कुछ टेक अवेज तो डेफिनेटली हैं, जैसे आपका शायद फॉरवर्ड हेजिंग कमजोर होगा या फिर मैं आपको मनी मार्केट हेज में प्रॉब्लम हो रही होगी, जिसमें भी प्रॉब्लम हो रही है मैं आपको विद बेस्ट विशेस ये कहना चाहूंगा कि उसको दुरुस्त कीजिए। एग्जाम में forward hedging, money market hedging favourites में है, ये एग्जाम में आते हैं, CMA Final में आते हैं। आप CA Final को लेकर के अगर फियरफुल हो गए कि सर वहां तो बहुत डेंजर डेंजर सवाल आ रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं वो कभी कभार क्वेश्चंस उस तरह के आते भी हैं, those would be always exceptional. जैसा ये सवाल था वैसे ही सवाल कुछ और भी बन सकते हैं 100%, but majority of the questions that are asked at CMA Final level are easy and questions that are very very basic. तो अगर आप बेसिक चीजों को भी पहले तैयार करोगे तो आपका कॉन्फिडेंस काफी एस्केलेट हो जाएगा। आई होप आपके लिए आज की ये क्लास बहुत ही ज्यादा मजेदार रही होगी, आपको एक बहुत बढ़िया फ्लेवर मिला होगा उस पूरे चैप्टर का। काफी ज्यादा प्रैक्टिस करी हमने और प्रैक्टिस करके हमने ये देखा कि भाई कहाँ क्या रेट फॉलो हो रही होगी, करेक्ट। इसके अलावा इसमें इंटरेस्ट रेट पैरिटी और परचेज पावर पैरिटी का इनके सवाल मुझे दिखे नहीं कहीं पे, डेफिनेटली इनके भी चांसेस हैं एग्जाम में आने के, तो इनको अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा, प्लीज अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा। दूसरा यहाँ आर्बिट्राज के सवाल मुझे नहीं दिखे, तो आर्बिट्राज पे भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। मैंने शुरुआत में एक्सप्लेन किया कि कैसे क्या आर्बिट्राज करते हैं हम लोग, तो उसमें भी सवाल प्रैक्टिस कीजिएगा। क्लास में किए हुए हैं बहुत सारे सवाल उन पे, तो उनको भी अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा। गुड चांस कि उस तरह के सवाल आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। बात बाकी अभी के लिए इतना ही रखता हूं। I will see you in the next one. तब तक के लिए bye bye, take care, enjoy yourselves please, and please पढ़ाई करते रहिए। अगर आपको आज की ये क्लास अच्छी लगी होगी तो प्लीज लाइक करना, दोस्तों को शेयर जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा जस्ट के, just in case you haven't. बात बाकी डिस्क्रिप्शन में सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं, आपको नोट्स वगैरह कुछ भी चाहिए, क्लासेस चाहिए, कुछ भी चाहिए नोट्स में, आ, सब डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। Follow that, you will be redirected to our website. Clear? चलो, I will see you in the next one. Bye bye.